कि कहते हैं राह संगर्ष की जो चलता है वही संसार बदलता है और जिसने रातों से जंग जीती है सूर्य वनकर वही चमकता है जही दोस्तों मैं विक्रम स्वागत आप सभी दोगों का आशे शिंग लेक्टर के अस मस्त और धमा के दार वीडियो मनें आज की वीडियो बहुत ही जादा खास होने वाली है क्योंकि इस वीडियो का काफी सारे बच्चों को बेसबरी से इंतिजार था शंकू परिछे तो क् क्या आप सभी लोग तयार हो जल्दी चे बताईए प्टाफट कमेंट करके क्या आप सभी लोग तयार हो बहुत ही खास होने वाली है और मैं बता रहा हूं आपको इस क्लास के जो मेजर पार्ट है वो आपके पास तीन टॉपिक है इन में से जो मेजर पार्ट है आपका वो स्टार्डिंग के तीन है वरत दीर्ग वरत और पर्वले और इनके क्योशन जो है वो 12th क्लास में भी देखने को मिलेंगे अगर आप IIT के त्यारी करते हो तब भी आपके लिए टॉपिक जो है वो बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है जो बच्चे कह रहे हैं बेसिक से पढ़ना है तो मेरा प्रॉमिस है आपसे वादा जिसको बोलते हैं जिती देर क्लास चलेगी आप लोग अगर मेरे साथ बैठ गए तो यकिन मानो कुछ लेकर ही उठोगे कि दो चार पांच नमबर लेकर ही उठोगा खाल यापने जाने दूगा ऐसल का दर्वार से कभी कोई खाल याप गया नहीं करे स्टाट करते हैं परिछ assez चूटी सी चीज्ज बताता हूं अकूंगों आपको लोग कभी किसी के जनम दिन पार्टी में गए किसी के जनमदीन पार्टी में कभी पुलाया है कोई डोस्त दोस्ती नहीं परवियत आपको जनम दिन में पुलाये हैं आप गये हो उसके लिए पिर ने कि मुंफली खाई यह कभी आप लोगों ने मुंफली होती ना जिसकों क्या बोलते हैं सींग दाना मतलब कुछ जगे उसे सींग दाना के नाम से जानते हैं तो द्यान से सुनिएगा अब मैं कमेंट्स पर द्यान नहीं दूँगा सिर्फ पढ़ाने पर फोकस है मेरा तो इसलिए द्यान से सुनिएग एक चीज को कभी किसी के बड़े में गए हो कभी सींग दाना खाया हो तो ऐसा कुछ देखने को मिला होगा ऐसा लट्टू लट्टू द आपको न कुछ एसा दिखेगा ओईसवार इसको देखो जयन से मांन लिजे यह बराबर इदर का इससा बराबर है तो यह जो शेप आपको दिखरा है यह वाला इस शेप को हम बोलते हैं शंक वरत को पता है अर्वरड सबको पता है और समांतर चतर्बूज पता तो आप देखो जो नया शेप है यह नया शेप क्या है शिवजी के अगर आप लोग पृशाइड चड़ाते हो मंदिर जाते हो तो डंबरू नाम की एक चीज होती है या मदारी को कभी देखा हो तो उसके हाथ में भी मरूताया है सबने तुमहे कई किसीने बुठाय इसलिए। लना इसलिए तूम्हे बिलाया नहीं न इसलिए। तुम्हें अब द्द्यान से सुनिए। एक पैन ऐसा यह के एक और पैन एक मिनट रुखोसा है क्य 있나 उप्वेल एक ओर मिनंहें और उस पैन को मैं इसके चारो तरफ गुमाता हूं बात सब्सभ्रना है एक मिन रूखेंगे मैं आपको बताता हूं प्रोपर पैन यह देखो, यह आपका एक पैन है, और यह आपका एक पैन है, एक पैन बिलकुल सीधा है, पास में से देख लो, एक पैन बिलकुल सीधा है, एक पैन ऐसा है, मतलब आपकी तरफ से अगर मैं बात करूँ तो इसको ऐसा रख दिया, और यहाँ पर मान लेते हैं, अपने इसको आ देते हैं रबब्ड से बानने के बाद फिर इसको गुमाते ही हूं तो जब आप इसको घुमाऊंके तो यह तो यह जो है इसको तो अगर मैं गुमाऊंगा तो इसका जो शेप है इसको यहाँ पर देखना ध्यान से देखते रहे ना यह आपके पास यह काला वाला पैन है ठीक है और एक पैन और है जो आपके पास ऐसा है ऐसा अब हम क्या गर रहे है इस काले वाले पैन को इसको इस वाले पैन इसको ना इसको जो नीला वाला पैन दिख रहा है इसको मैं ऐसे गुमा रहा हूं तो गुमाने से क्या होगा गुमाने से अगर ऐसे गुमाओगे तो गुमाने से क्या होगा यही चीज आपकी ऐसी बनेगी देखो थोड़ा सा आज डाइग्राम का काम जादा है तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा आज की किलास में अपने से पड़िमेह aiya अब हम क्या कर रहे कि इसको गुमाज़ें और इसतरी से गुमा एक यह जो कोन है उने एक यह extraordin है यह अचल हर बार कि अचल ही रहेगा ौप कई रहें हम इसको गुमाने पड़,- अगर हम इसकी बात करें तो इसको ऐसे ले सकते हूं कि यह बिल्कुल ऐसी आकार ले लेगा कि अगर कि यह ऐसी आकार ले लेगा और यह आपका कुछ इस टाइप से मिल जाएं इसको उठाओ और यहां पर ऐसा लगा देते हैं अइसा दिखा आपको मैं कोशिश करूँगा कि आपको चीजे एकदम अच्छे से किलियर हो जाएं देखो नाम वाम लेनी कि मेरे से मत बोला करो क्योंकि नाम आप जब कोई अच्छा काम करोगे तो मैं बिना बोले ले लूँगा उसके लिए आपको बोलनी के जरूपने पड़ेगी मुझे कभी भी लिए तो यह constant angle से हम गुमार है अब आप ध्यान से देखो आपके पास दो डमरू बन गए मतलब यह डमरू एक ही है पर इसमें दो शंकू बन गए उपर वाला हिस्सालग और नीचे वाला हिस्सालग के लिए यहाँ पर दो रेखाएं हैं अगर हम रेखाओं की बात करें तो दो एक रेखा आपके पास यह है और इसे हम नाम दे देते हैं चंद्रमुखी यह आपके पास एक रेखा है यह आपके पास एक दूसरी रेखा है इसे हम दाम दे देते हैं दो रेखाएं है दो रेखाओं को इस तरह से किया है जिसमें एक रेखा जो है वो फिक्स है इसलिए इ अक्ष ठीक है ये वाली जो रेखा है इस रेखा को क्या बोलते है कोई बताएगा येस क्लास पे ध्यान दो मैं अभी भी कह रहा हूँ क्लास इंपोर्टेंट है आज की बहुत जादा आज की क्लास अगर छूट गई तो आप पच्टा होगे फिर समझ आइए व्यत्त बात तो ये एक लाइन है इसमें एक रेखा को हम बोलते है अक्ष दूसरी वाली जो है इसको बोल सकते है क्योंकि शंकु इसी से बन रहा है और जो चीज पैदा करती है उसको बोलते है जननी तो इसको हम बोलेंगे शंकु की जनक क्या बूलेंगे इस रिखाओं? शंकु की जनक अब उपर का जो भाग है यह वाला वो एक शंकु का shape बना रहा है और नीचे वाला भाग भी एक शंकु का shape बना रहा है हमें केवल एक भाग की ज़रूरते इसलिए एक भाग रख लेगे बाकी कि सब्सें मांए पोई मतलब ने हुआ और इसमें जो काम का एंग्डाल है वो सिर्फ एक ही है आपके पास mould अक अलप आपर फोकस करोओ अभी सिर्फ couple फोकस करो एक और चीज़ अब हम क्या करते हैं सिर्फ एक डम्रू उठाएंगे एक मिनच आप देहन से सुनना हमने क्या करा सिर्फ एक शंकू उठाया हमने केवल एक एक शंकू की जरूरत है एक शंकू को समझे लो आप सब फिलियर हो जाए यह लीचे साथ अब जब जगड़ा वगड़ा होता है तो मुझा किसी से तो तुम लोग क्या कहता हो तो गर्दन उड़ा देंगे कहते हो ना अब यहां पर उड़ाने का का मतलब क्या है हम क्या करेंगे एक और आपकी लेंग़ेज में बोलू तो कुलहाडी लेंगरी में बोलू तो तलवार एक तलवार ली्व पकड़ी और गर्दन उड़ा देंगे 시 से कहसे कि मान लेते हैं कि इसकी गर्दन एक बार ऐसे उड़ाए गई है मैंने सीधी सीधी सफात अब को तो यहां पर मुझे जो ह्याय मिलेगा रहाए listening तो in नहीं मिलेगा और उप्रपर से यहांपत उपराइस यहां फॉच्छ प्रकार मिलेں unis अब दिखरा है कि आप लोगों को यह कलर नहीं दिखेगा अब यह देखो अब मैं आपको बना के बताता हूं तब आपको अच्छा सा आइडिया हो जाएगा अब हम बनाए थे ने पेपर से यह लोगों कि देखो अईसा अब मान लो यह उपर से कटा हुआ है अब यह कटा हुआ है अईसा मान लेगा देखो अब आप यह वाला इससा देखो यह आपको कैसा दिख रहा है आप कहोगे सर गोल है कैसा गोल मतलब व्रत्ताकार हमने इसको अईसा काटा है उपर का इससा इससा अठा दिया अब ऐसा काटने पे उपर का इससा जो है वो व्रत्ताकार बन गया तो तो उपर से एक नएएशेव का जनम हुआ और इस शेव को हमने नाम दे दिया व्रत का मतलब होता है व्रत का मतलब होता है सर्क्ल कि अब हम ऐसा लागा कि मज़ा नहीं आया काटने में एक काम और करते हैं इसको फिर से काटते हैं अब की बार हमने ऐसा ना काट के इसको थोड़ा सा टेड़ा काटा क्या कहा अब की बार ऐसा ना काट के थोड़ा सा टेड़ा काटा चलो मैं इसके काम करता हूं ऐसा ले लेते हैं और इसका कॉपी बना लेते हैं इसको अलग ले लेते हैं थोड़ा सा अब की बार हमने ऐसा ना काट के इसको ऐसा काटा ऐसा ऐसा हुआ है अ यह बनाने में बड़ी माता फोड़ी लगती है आप मुझे तो यह ऐसा और तहां से इसको बढ़ा दो यह ऐसा अब की बार ऐसा काटा काटने से जो दूसरा शेप मुझे मिला यह वाला आप इसको ऐसे इमेजिन करों कि यह शेप आपको ऐसा मिलेगा यह ऐसा अईसा आईसा शेप मिलेगा दूसरी बार में हो सकता यह पार्ट आपको नहीं दिखराओगा मैं समझ सकता हूँ आपकी बात कि ये वाला इससा imagine करना पड़ेगा मेरे बात समझा रही ये वाला भाग जो है वो आपको imagine करना पड़ेगा मैं कोशिश करूँगा कि आपको इसके लिए एक अच्छा सा वीडियो बनाओ छोटा सा एक दो मिनट का तो आप इनके भागों को समझने के लिए थोड़ा सा इजी तरीके से समझपा चीजों को काट कर ऐसे दिखाऊंगा तब आप आराम से समझपाओगे कि कैसे कैसे शेप जो है वो बन रहे हैं ओ भाई कोन को इंदी में संकु कहते हैं यह कह रहा है बलेशंप इसको क्या बोलते हैं बहुत बढ़िया साब तो यह जो नया आकार मिला है यहाँ पर यह जो नया आकार हमें मिला है इस आकार का नाम है दीर गबरत क्या बोलते हैं दीर गबरत और इसी को इंगलिश में हम एलिप्स के नाम से जानते हैं इसको थोड़ा सा और टेड़ा करके काटा जब हम इसे और टेड़ा करके काटते हैं जब हम इसे और टेड़ा करके काटते हैं थोड़ा सा छोटा डाइगरम मनाते हैं आप चीजे समझ में आएंगे फिर आप थोड़ा सा और यह ऐसा अब यह तक तो हम सिंपल काट रहे थे अब थोड़ा सा तरीके से काटेंगे अब की बार हमने इसको अभी हैसा कटा और अब ऐसा कट रहें देखो मैं बताताओ आप लोगों मैं से शायद ही काफी कम लोगों पता ओगा रहे हैं आये हो जिनको पता होगा बहुत अच्छी बात हैं इनको नहीं पता होगा आर्मी जो होती ना आर्मी वो सल्यूट जो करती वो तीन तरीके से करती कैसे एक ऐसे करती सल्यूट एक ऐसे करती ऐसा अड़ा धलका साड़ा और एक जो है देखो एक ऐसे एक ऐसे और एक ऐसे तीनों में फरागे हैं आप समझेगे बिल्कुल वैसा का वैसा इसमें काटना है तो एक बार तो ऐसा काटा था एक बार हम इसको ऐसा काट देते हैं अब यहाँ पर जो आपको शेप मिलता है ऐसा वाला ऐसा ऐसा वाला शेप अब यह ऐसा भी काट सकता है यह ऐसे भी काट सकता है दोनों तरीके से काट सकता है तो यह जो शेप मिलता है इस शेप को हम बोलते हैं परवले यह स्टार्डिंग के तीन most important इसको हम पैरा बोला के नाम से जानते हैं और चौता वाला जो है इसके लिए आप simple सा एक छोटा सा काम करो मान लेते हैं कोई डमरू है डमरू को side से काट देते हैं जब side से काट देते हैं तो उसका इससा आपको शायद कुछ लगबग लगबग ऐसा देखने को मिलेगा मान लो मैं इसको side से काट देता हूं ऐसा अब आपको समझी नहीं आया होगा यह वाला portion मैं मुझे पता है यह मैं आपको थोड़ आसा कोई दूसरे तरीके से बताता हूं इधर देखो यह ऐसा है मैं इसको ऐसे काट देता हूं ऐसा सीधा ऐसा था फिर ऐसा काटा फिर ऐसा काटा अब मैं इसको बिल्कुल ऐसा काट रहा हूं ऐसा समझा रहा है गया ऐसा काट रहा हूं ऐसा काट देता हूं तो जो यहां का जो फेस देखेगा जो आपको अभी नहीं दिख रहा है 3D में देखो तब तो दिखेगा वो जो फेस देखेगा वो कुछ इस प्रकार का होगा जो फेस देखेगा बिल देखा अपने बिल कभी इस प्रकार का होगा और यहां से काट होगे तो आप इसको ऐसे समझ सकती है अगर मैं ऐसा काटा हूँ तो और यह जो shape आपको प्राप्ट होता है इस shape को हम बोलते है अतीपर्वले जो कि कम important है इसको बोलते है हाई पर बोला यह थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है हर प्रश्णावली एक टॉपिक पर आधारी ते जिसे 11.1 अगर हम बात करें तो वो ब्रत पर आधारी तो आपके पास ब्रत के बात क्या था दूसरा वाला दिर्ग व्रत उस पर आधारी ते ग्यारा पॉंट टीन की बात करेंगे तो व मख्षन की तरह क्लियर करते देंगे बहुत कि लियर हो गया या तक का वाइच जिसको जल्दी कोर्स करना है वो जा सकता है कोई जरूरी नहीं है जिन भी बच्चों को स्पीड बढूरानी है थोड़ा सा तेज पढ़ना है वो लोग जा सकते मेरे क्लास में कोई जरूरूत ने मुझे उन बच्चों के जिन के नाम हैं बैशाफ का कशिश जैस्तवाल कि मैं पहले ही कह रहा हूं गहांस काटने का काम मेरे से नहीं होता फिर भी आप कटवाना चाहते हो तो भी नहीं काटूंगा अभी जो टॉपिक है इनसे वह भी नहीं नहीं बट रहा हूं तुमको बड़े जल्दी है चांद पर जाना है और मतलब तुम बतादो मुझे कि कप पढ़ाना है तेज पढ़ाना है दीरे पढ़ाना है जरूरी नहीं है जो चीज तुमको आती है वह सब को हो सकता है कि बाकी बच्चे तुम में तुम से किसी और टॉपिक में बहुत अच्छे हो फिर भी वो लोग द्यारी रखते हैं और उनका मानना है कि सब इसको साथ लेकर पढ़ाने अब लोग पढ़ा दो बस्ते हैं कैसे कैसे बच्चे यार मतलब सोचो यार अब चलो एक एक चीज को उठाते हैं फटाफट पढ़ना स्टार्ट करते हैं अध्याय ग्यारा शंकु परिच्छे जिसके लिए मैं आपको बता दिया टॉपिक परिच्छे का जो मतलब होता है न यह जो परिच्छे लिखा है यहां पर यह जो परिच्छे लिखा है कि इसका मतलब होता है विवक्त करन बज्राइब विवाजन करना परिंड हुं तो हमने क्या क्या वीवाजन ही थी क्या उसके दोड़न टुकड़ए-टु-टुकड़ह यह आप बोल सकते हो तुकड़े तुकड़े करना या खंड़ खंड़ करना भी बोल सकते हूं परिच्छित का मतलब यह उस आकार को नाम दिया गया है क्योंकि यह कौन के शेप का है एक नया आकार है इसलिए उसको नाम दिया गया है शंक सब के शाब से चलना पड़ता है इनसे पूछ लो यह बता देंगे दूले के बाप आये मैं यहां पर इनसे पूछो के ने यह बता देंगे जल्दी पढ़ाओ तेज पढ़ाओ यह पढ़ाओ वो पढ़ाओ नहीं पढ़ाएंगे बग पढ़ाएं हर बच्चा मेरे लिए कि इसी आकार को हम शंकु आकार बोलते हैं कि और यह धस्वे क्लास में भी आपने देखा होगा इड़े Character के अफ़ा इस आकार को बोलते हैं शंकु एक चीज क्लिए करता चलूँगा दिरे दिरे तो तो आपने यहां पर देखा कि इसमें चार शेप बन रहे हैं व्रत पहला बन रहा है आपके पास व्रत दूसरा बन रहा है आपके पास व्रत के बाद बन रहा है दीर्ग व्रत दीर्ग व्रत के बाद बन रहा है आपके पास परवले और परवले के बाद आपके पास बन रहा है अती परवले यह चारा कार है ठीक है अब यह चारा कार किस किस को दर्शाते देखो यह आपके एक्सक्ष हो गया यह के पासवाय अक्ष्षो गया किसा एक्स एक्सदैस और ये यैश यज are यह व्रत है वाھ cl घ् verse यह जीन बच्चों को टूंत क्लास में आएट करनीगे है वह बच्चे इस टॉपिक को बहुत अच्छे से पड़े और कि है और डेरिवेशन करवांगा सारी question तो एक एक दो दो मिनिट का यह ज्यादा बता रहा हूं एक एक दो दो सेकंड का यह है कि तीसरा वाला जो है वो है परवल है और चौता जो है इसे हम बोलते हैं अती परवल है कि मेरी बात हो सकता शायद आपको बुरी लगेगी और लगनी पी चाहिए है पर आप खुद सोचो कि जरूरे नहीं है जो आपको आता हो दूसरों को भी आता हो बहुत से चीज़ा यह आपके पास चार आकार हैं जो हम डिसकस करेंगे क्लियर बढ़िया वेरे गुड यह आपके पास चार क्लास है जिसको आज हम डिसकस करेंगी अब इसमें आपके पास पहले नंबर पर जो आता है वो है व्रत इसके चार केस परिछेद है पहले नंबर पर जो आता है वो है व्रत होता क्या है वरत को अगर समझना है तो आपने एक simple सा काम करते हैं देखो मान लेते हैं एक तल है उस तल में एक बिंदू है ये रहा इस बिंदू की ये बिंदू और ये बिंदू क्या fix है बाकी और भी बिंदू है अब ये बिंदू बहुत सार है इसलिए हम कह सकते हैं कि बिंदूओं का समुच्चे तो वरत तल के उन बिंदूओं का समुच्चे होता है जो तल के एक इस्तिर बिंदू से ये जो है आपके पास ये इस्तिर बिंदू ये इस्तिर बिंदू वरत की परिवाशा भी नहीं आती है विप बच्पन से विरत पढ़ रहो आप लोग परिवाशा आती है विबच्पन अप लोग कितने वच्च होगा, पटाफट पड़ा तो वरत तल के उन बिंदों का समुच्चे होता है जो तल के एक इस्तिर बिंदों से समान दूरी पर इस्तित होते हैं यानि कि ये दूरी जो है वो बराबर होगी ये दूरी बराबर ये दूरी बराबर ये दूरी बराबर ये दूरी बराबर ये सब आपस में जो है वो क्या होगी बराब और जब इन बिंदू को मिलाया जाएगा ऐसे असंख्य बिंदू हो सकते हैं ऐसे इन बिंदू को जब मिलाया जाएगा इन बिंदू को जब बना देता हूं ताकि चीज़े आपको समझ में आ जाएंगे आपको यह लीज़े समय यह वरत हो गया यह आपका वरत हुआ क्लियर और यह बहुत सारे बिंदु से मिलके बना है बहुत सारे बिंदु से और यह सब बिंदू जो है वो समान दूरी पर इस्तेत है किस से इस तहर बिंदू से समझ गए बात समझ में आ गई आप चाहए आप ये बिंदू ले लो अब चाहए आप ये बिंदू ले लो कोई भी विंडू ले लिए यह क्या है इस्तिर बिंदो और इसी इस्तिर बिंदो को हम केंदर के नाम से जानते हैं इसी इस्तिर बिंदो को हम केंदर के नाम से जानते हैं के लिए यह आपके पास इसकी परीदी हो गई यह क्या है इसकी परीदी और यह जो है आर इसे हम त्रिज्जा के नाम से जानते हैं R के नाम से जालते हैं. यहां पर केंद्र जो है इसके निर्दिशांग होते हैं मान लेते हैं इसके निर्दिशांग जो है वो H, K है और इस पर जो बिंदू है इस परिदीर के बहुत सारव बिंदू होंगे X1, X2, X3, X4, X5, X6 तो इन सब बिंदू को हम नाम देके मान लेते हैं कि यार ये बिंदू जो है वो X और Y है अब ये बिंदू है आपके पास मान लेते हैं O या A B मान लेते हैं इसको A मान लेते हैं बिंदू को इस बिंदू को B मान लेते हैं तो AB की दूरी लेकाल नहीं, अब AB की बात करें, तो AB गयाद करने का तरीका क्या है AB? AB को कैसे गयाद करोगे, AB दूरी सूतर से गयाद कर सकते हैं, क्या? X-H का whole square प्लस Y-K का इसको पूरा लिखे लेते हैं काम पर, दूरी सूतर से, दूरी सूतर से AB बराबर अंडर रूट X2-X1 का whole square प्लस Y2-Y1 का whole square. आप कह सकते हो, यह इसका दूरी सूतर है, दूरी सूतर से, अगर हम इसके बीच की दूरी निकालेंगे, AB, तो यह आपके पास आजाएगा, अंडर रूट, X-H का whole square प्लस Y-K का whole square. AB जो है, वो R है, इसलिए इस AB को मैं R लिख देता हूँ, R बराबर X-H का whole square प्लस Y-K का whole square. समझ आए, इसी चीच को यहाँ देखो. AB बराबर, R बराबर कितना है? वापस लिख देता हूँ, इसको, X-H का whole square प्लस Y-K का whole square. तो दौना तरफ वर्ग कर दो. वर्ग करने पर, वर्ग करने पर यह बन जाएगा R square और यह बन जाएगा X-H का whole square प्लस Y-K का whole square. यह जो समीकरण है, इस समीकरण को हम बोलते हैं, वर्ग का समीकरण. यह क्या है? इस समीकरण को हम बोलते हैं, वर्ग का समीकरण. वर्ग का समीकरण. अब बात यह आती है, इस वर्ग के समीकरण में जो केंदर है, केंदर, वो है H और K और जो तिरिज्जा है उसे हम R के नाम से जानते हैं यह दो चीजे इजिली आपको समझ में आदे हैं विरत के समीकरण में केंदर पता लगया तिरिज्जा पता लगया अब होता क्या है जरूरी नहीं है कि यहां पर समीकरण का एक ही रूप हो हो सकता है कि इसका कोई दूसरा रूप भी होगा मेरी बात समझा रही जरूरी नहीं है कि समीकरण का एक ही रूप हो इसके अलावा भी इसका कोई दूसरा रूप हो सकता है अब वो दूसरा रूप कौन सा है पर उसके पहले एक छोटा सा क्वेशन अपन कर लेते हैं तक आपको आइडिया हो जाएगा ह और के जो है केंद्र हो गया त्रिज्जा जो है आपके पास आर हो गी कि यहां लिखे लो संबंदित प्रशन संबंदित प्रशन कर लेते हैं अब देखो मैं आपको दो चीज़ और बता देता हूं क्वेश्चन जब बनता है तो आपसे क्या पूछेगा कि इसका केंद्र बताओ इसकी त्रिज्जा बताओ तो केंद्र और त्रिज्जा निकालने के लिए एक काम आप यह कर सकते हो पहले जब कभी भी आपको केंद्र और त्रिज्जा ग्याद करनी हूँ तो उस केस में हम यह एक काम करो पहले इसको संबंदित प्रशन करें लो मान लिए केंद्र आपको दिया गया है दो और तीन और त्रिज्जा दी गई है चार व्रत का समीकरन क्या होगा व्रत का समीकरन क्या होगा तो आपका होगे सर केंद्र दिया हुआ है त्रिज्जा दी गई है अमें पता है एकस माइनस केंद्र कितना है दो का होल स्कॉाइर प्लस वाइ माइनस तीन का होल स्कॉाइर बराबर जो त्रिज्जा है वो है चार और चार को में लिख सकता हूँ दो का स्कॉय है यह चार है और इस चार को लिख सकता हूँ दो का स्कॉय है तिरिज्जा आर का मान चार है और जबकि यह इस रूप में लिखा गए आर स्कॉयर बराबर चार है तो आर का मान जो है आपके पास वो दो आ जाएगा यहाँ पर इसको चार का स्क्वायर हुँज़ाता है, समझ आया और यह जो समीकरण ہے, यह इसका एक बेसिक समीकरण बने द الجूछ नहीं, अगर आपको केंदर पता हो तो आप समीकरण ग्याद कर सकते हो यस फटाफट बोलो फटाफट जल्दी से जल्दी बोलो अगर आप लोगों को ये दो चीज पता हो तो क्या आप लोग इसका समीकरण ग्याद कर सकते है बढ़िया, very good बहुत ही बढ़िया, अच्छे से किलियर हो गया तो सब भी बच्चों को अच्छे से केलर हो गया, very good देखो क्या है, केंद स्पेशल केस होता है, एक स्पेशल केस है तो क्या मतलब अब बैसको ऐसा ही कह सकते हैं स्पेशल केस, हर्जी है ये स्पेशल केस क्योंकि यदि केंद 00 बैस्तिरिज्या त्रिज्या आर हो केंद्र केतना है जिरो जिरो त्रिज्या किती है आर हो तब व्रक्ट का समी करन क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर आर क्या होती है इत्रिज्या क्योंकि एच की जगे जीरो रखा के की जगे जीरो रखा तो समी करन क्या बन जाएगी एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर क्लियर है क्या जैस क्लियर है आप सभी लोगों को कि वेरी बहुत ही बढ़िया आर वैसे भी त्रिज्जा होती है अगर यह नहीं भी दिया हो मान लेकिने में इसको रठा भी दूर इसको डानेट लिग दूर तब व्रत का समीकरण क्या बन जाएगा यह तो वैसे भी आ रही है यहांता के लिए देखो अभी तो यह चैप्टर स्टार्ट नहीं हो एक यह भाई सब कहां से आते हो तुम लोग यार मतलब वह पूछ रहा है कि अगला चैप्टर कौन सा स्टार्ट करेंगे माई गौड पत को दिशन से पहले कॉंसर्प अगर आप सीखना चाहो तो देखिएं कि वरत का समीकरण क्या होता है मिर악 संक मिर ऐस माईनस ह aten गया हुआ ऑगा ant के इदि आ लिमिया के इंद्र करना हो तो हम उस केस में क्या करेंगी तो आपको ध्यान रखना है इसको x-h को हम 0 के बराबर रख देंगे तो x बराबर आ जाएगा और y-k को जब 0 के बराबर रखेंगे तो y बराबर आ जाएगा k और ये r तो आपके पास पहले से ही अब यदि यानि आप चाहो कोई भी टाम होईगी उसको अगर आप r बराबर r square के बराबर रखेंगे तो आपके पास अंसर आ जाएगा इससे समंधित कुछ question की अगर हम बात करें तो माल लेते हैं आस्तारी कित्ती हैं यह ले लेते हैं चलो एक माइनस एक का whole square है और प्लस y माइनस 8 का whole square है बराबर 16 है केंद्र और त्रिज्जा ग्याद कीजिए केंद्र वै त्रिज्जा ग्याद कीजिए अब यह आपका काम chow और प्लस क्या होगी यह प्रकाभज वैजिए लोग है मैं केंद्र और त्रिज्ज्जा क्या होगी देखते हैं कौन जवाप देता हैji जीन्यास ओगा फालकु फरजी लोग देंगे वैसे भी जो बच्चा जीनियस होगा वही जवाब देगा हर कुछ से ना होगा रहे बबाबा बहुत बढ़िया केस हो सबसे पहले जवाब दिया पिनकल कुमार ने और ये है सत्यकुमारी अभिशेक शिवं सुभी विकास और उसके अलावा एकस्त्रा एक्स्ता अज़्च एक्स directly क्या सबची के अंतर मसाला है तरवे लिखावा है प्रग्या निश्व बहुत बढ़िया जैसा कि महीने आपको बताया को करना कि क्या होता है x-1 को 0 के बराबर रखा तो x बराबर 1 आ गया और x और h आपसे बराबर होते हैं उस case के अंदर y-8 को 0 के बराबर रखा तो y बराबर 8 आ गया और तीसरा वाला जो case है वो क्या है मतलब r square बराबर 16 रखा तो r का मान 4 आ गया तो आप यहां से देख सकते हो जैसे x और h बराबर है y और k बराबर है इसी तरह से यहां पर केंदर और तिरिज्जा जो है वो क्या बन जाएंगे तो इसके केंदर बन जाएंगे 1 और 8 और तिरिज्जा बन जाएंगे यह इसका अंसर अब question आया तो आप फटाक से बता दोगे बता दोगे अब आप सभी लोगों बता दोगे easily अब ऐसे कुछ question एक दो और देख लो ताकि आपको अच्छा खासा idea हो जाएंगे जैसे माल लीजिए एक question में ले लेता हूं एक माइनस एक का whole square चल एक के करके लेता है यहांसे आपको मुझे दो चीज़े बतानी है आपको एक बताना है केंद्र और एक बतानी है त्रिज्या ये दो चीज़े बता दीजिए पहला क्वेश्चन ये रहा दूसरा क्वेश्चन है एक्स माइनस बन का स्क्टाइर प्लस वाइ स्क्टाइर बराबर चार तीसरा है एक एक का स्क्टाइर बराबर चार चौत्ता है आपके पास एक्स माइनस दो का स्वायर प्लास वाई माइनस तीन का स्वायर बराबर नौ नौ नहीं अब तुम्हार को मैं करूंगा पांच और मुझे पता है इसको देखके न आदे लोगों के सेक्टिविटे गुम हो जाएगी तो यह चार क्वेशन मैंने आपको दिये हैं और कुछ बचरा है क्या यहीं बचरा है सब कचरा है बाकी अब आपको मुझे बताना है पहले वाले की त्रिज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् इस वाले केस में देखें तो इसको जब जीरो के बराबर रखेंगे एक माइनस एक को जीरो के बराबर रखेंगे तो एक बराबर एक और वाय वाला भाग तो है नहीं तो यह बन जाएगा आपके पास यह बन जाएगा आपके पास 1,0 तुरिज्या है वापस दो आ जाएगी यहाँ पर यह तो 0 बन रहा है इसको रखेंगे तो 0,1 और यह तुरिज्या इसकी 2 आ जाएगी यहाँ पर अगर आप देखो तो केंदर इसका दो, इसका opposite देख लो आप तो सीधा सा, ये कितना है, तीन, इसको पलस का कर दो सोड़ा सा, अच्छा लगेगा गुमाने में, तो यहां से इसकी त्रिज्जा बन जाएगी, माइनस तीन, और r square बराबर 5 है, तो यहां पर द्यान देना, ये r square बराबर 5 है, तो त्रिज् वेरी गुड, अब मुझे लग रहा है कि आप लोग पढ़ रहे हो, यहां तक का portion के लिए रहे क्या, अब चीजों को समझो, अब चीजों को समझो, अब हमारे पास next topic आता है, जो है व्रत का व्यापक समी कराई, व्रत का व्यापक समी कराई, अब जरूर नहीं है, जो question आपको दिया हुआ था, वह x square वाले पद में दिया हो, हो सकता है, वो इस रूप में भी दे सकता है, अब आप बोलोगे, यह क्या माता पोड़ी देजी, वे, पहले इतने सारी चीज़े थी, एक नई चीज गुरुजे ने और लिखवा थी, अरे बड़ी सिंपल सी बात है, यह कता ही जहर बहुत एजी सा है, आप लोगों ने देखा होगा गयार, a x square प्लस b x प्लस c होता है, कभी-कभी या आपने सरल रेखा वाले टॉपिक में भी देखा था ना, दूरी का सूत्र, डी, पराबर यह वाला, यह वाला देखा था न, यह जर्नल एक्वेशन जो थी, इसको फिर अलग-अलग format पे अपने convert किया, तो इसमें भी बिल्कुल वही concept है, अगर आप ज्यान से देखो तो, तो फरक किस चीज का है, तो एक काम करते हैं, इसको मैं चाहता हूं, कुछ ऐसे रूप में बना दें, x-h का whole square, इस रूप में बनाना चाहता हूं, मैं तो इसको, अब इस रूप में बनाऊं कैसे, इसको इसमें बनाना, यह भी समय करने, यह भी समय करने, लेकिन यह इसका व्यापक समय करने, तो question ज़रूरी नहीं इस रूप में आओ, इस रूप में भी आ सकता है, तो इसको ऐसा बनाने के लिए हम क्या करेंगे वो देखो ध्यान से जो समीकरण है अगर आपको ध्यान हो थोड़ा सा कि तो दो स्टेप मैंने आपको बताये थे पहला पूर्ण वर्ग विदी के अंदर ना तुम्हें लिख देता हूं पूर्ण वर्ग विदी उसमें हम क्या करते हैं पहला काम जो होता है वो होता है कि एक्स का जो गुणांक है उसके आधे का वर्ग जोड़ दो और घटाने पर एक्स के गुणांक का आधे का वर्ग जोड़ने एवं गटाने पर और इसी का दूसरा स्टैप जो था इसी का जो दूसरा स्टैप था वो क्या था आपके पास एक्स के गुणांक के आधे का वर्ग जोड़ने एवं गटाने पर और इसी का दूसरा स्टैप जो था वो है एक्स स्क्वायर का गुणांग एक बनेगा यह दो इस्टेप आपको ध्यान रखने हैं अब इन दौनों स्टेप की साहिता से हम इस समीकरण को क painful फैरें के समीस्टेप के नहीं आपके पास यहां पर यह वाली एक्स सक्वायर को हैं स्टू एक्स तूए-क्स करें अब यह दो क्यूं लिखा है यह आपको समझे है आधा जब हम करते हैं तो 2 से 2 आराम से कट सकता है यह तो आपके पास व्रत का व्यापक समी करने यह क्या है व्रत का व्यापक समी करने क्लिए इस समी करन को अगर आप ध्यान से देखो तो x X square Y square 2G X अब इसमें मैं क्या जोड़ रहा हूं देखो X square का गुणांग एक होना चीए Y square का गुणांग भी होना चीए X का गुणांग कितना है 2G तो 2G के आधे का वर्ग यह कट गया यह बच गया G square तो F के आधे का वर्ग तो यह बन गया F square यह इससे कट गया अब आप कहोगे कि सर यहां पर कितना प्लस का जी स्क्वाइर और माइनस का जी स्क्वाइर प्लस का F square माइनस का F square प्लस C बराबर 0 नहीं प्लस दो चीज और बची न प्लस दो F Y प्लस T बराबर जीओ अब अगर आप जहां से देखो बड़े ज्यान से बड़े ज्यान से ए स्क्वाइर 2AB प्लस B square तो यह जो तीन कलर आप दिख सकते हो यहां पर तो इसको मैं लिख सकता हूँ इसको में लिख सकता हूँ X Y प्लस H का whole square बराबर बाकी कचलों को दर फैंक दो इन सब को इदर बेच दो कि इसको कि इसको कि और कहां गया अब यहां से आप देख सकते हो ये पूरा जो है ये रोल पिले करेगा आपके पास ये एक अलग रोल पिले कर रहा है ये आपके पास अलग रोल पिले कर रहा है ये अलग रोल पिले कर रहा है अगर मैं केंदर की बात करूँ केंदर की तो यहां पर x प्लस जी को अगर मैं 0 के बराबर रखूँगा तो x बरा minus h आपके पास बन जाएंगे यह important है ध्यान रखना और जो अगला पद है वो है त्रिज्जा अगर मैं त्रिज्जा की बात करूं तो r square बराबर यह कितना है जी square प्लस f square minus c तो r बराबर अंडर रूट जी square प्लस f square minus c यह आपके पास आगया यहां सी यह आपके पास आगया हमने यह पर किया क्या यह दौना जो अपने प्राप्ट किये हैं यह तुलना करने के बाद प्राप्ट होए हैं हेलो इधर हां हमें पता है समझ में इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि तुम कहा रहे था ने सर्फ बगाओ बागके पड़ाओ समझ में आया अभी वताता हूं वापस वापके कि स्टेप ध्यान से देखो यह हमने कहां से निकाला तुलना करने पर यह आर स्क्वाइर बराबर कहां से यह सवाया तुलना करने पर एक्स माइनस एच का स्क्वाइर प्लस वाइ माइनस के एक्स माइनस एच और वाइ माइनस के हूल स्क्वाइर बराबर आर स्क्वाइर से तुलना करने पर जब आप स्टॉल करोगे तो यह अंसर आपके पास आएगा तो दो वैल्यू आपके पास मिलिए एक मिलिए माइनस जी और माइनस एच और दूसरा जो है वो आपके पास मिला है यह वाला अब बात यह समझ में आती है probability कब होगा जब होगा जब बता दिया जाएगा y प्लस f का whole square ठीक है साथ मतलब पढ़ रहे हो ना फिर ठीक है अगर गलती सही कर रहे हो इसका मतलब पढ़ रहे हो अगर प्लस h का whole square और यहां से आप देख सकते हो y प्लस h बराबर 0 y f आएगा f f तो y प्लस f बराबर 0 तो y बराबर आजाएगा माइनस का दन्यवाद साथ क्या नाम है इसका सत्या कुमारी बहुत बढ़िया परदीप सिंग्य को जनम दिन की हार्दी शुपकान ने बगवान करें आप इसने जीवन में अपार सफलता प्राप्त करो येस अब देखो वापत बता देता है व्रत का व्यापक समीकरन यह वाला होता है और इससे यह बनाना है मुझे इस रूप में बनाने के लिए समझ में इस रूप में बनाने के लिए मैंने क्या करा पूर्ण वर्गिदी का प्रियोग किया पूर्ण वर्गिदी क्या थी उसमें एक्स के गुणांग के आधे का वर्ग जोड़ने और ठटाने पर और एक स्क्वार का गुणांग एक होना चाहिए तो हमने क्या करा ये एक्स तरा दिखर रा था हो उसको जोड़ा एक्स का गुणांग क्या है ये एक्स का गुणांग के यहां पर ये इसका गुणानी के है, y का गुणानी, तो आप देख सकते हो, मैंने क्या किया, x square एज़ितिज, y square एज़ितिज, ये ऐसा कैसा, इसका आदे का वर्ग करके जोडा और घटा दिया, इसके आदे का वर्ग करके जोडा घटा दिया, और फ्लस 2fy फ्लस c इकोल टो 0 एज़िति तुलना करने पर, तुलना करने पर, तुलना करने पर क्या हुआ, x कमान आपके पास या लगा गया, y कमान लगा गया, ये दोनों क्या है, केंदर, और त्रिज्जा क्या है, ये बात, अब मैं आपको दो चीज़े बताता हूँ, अब मैं आपको दो बाते बताता हूँ, दो इसको अगर आप अपने जहन में उतार लोगे तो मज़ा ही आ जाएगा अब आपको होगे कि सरे दौनों चीज़े क्या क्या है इन दौनों में क्या डिफरेंस है देखो भई सीधी सी बात है घर की बात है को बुरा मनने वाली बात नहीं किसे को बुरा लग रही हो तो कोई ब यानि केंद्र जो है वो बनेगा इसका ह और के और त्रिज्जा जो है वो बनेगी आपके पास त्रिज्जा कितनी है आर और अगर ऐसा हुआ तो इस केस में जो समी करण बनेगा x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0 तो यहां से जो केंद्र है वो बनेंगे minus g और minus f और त्रिज्जा जो है वो बनेगी आपके पास रूट में f square plus g square minus c इस केस में minus g अब कुछ बच्चे बताओं कताई जहर समझदार होंगे वो बताओं क्या बोलेंगे तो फिर इन दोना में फरक क्या है हम तो एक ही याद करेंगे तुम्हारी इच्छा तुम जो याद करना चाहो तुम्हारी बाबू जो बोले वो याद क हो मैं तो क्या कर सकता हूं मैं तो बताई सकता हूं क्या किया तो इस से यह यह इसका है यह और अगये उसमेकरन है ये जो ऐसी ऐसी समीकरण है और ये ऐसी वाली समीकरण है दोनों ही याद करनी है इच्छा तुमारी है आया तुम मुझसे बात करना चाती हो काहे बे सक्तिमानो ने का ने के तुमसे बात मोधी हो ना तो तुम्हारा नाम मोधी है ना तुम्हारा नाम रामनात कोविंद है काहे बात करे तुमसे अब बहुत पड़े ले जिसको बात करनी होगी कि वो तुमसे नंबर ढूंड के पहले ही कई से बात कर चुका होगा कि मस्त्र आखरो मस्त्रे के पढ़ा करो जंजट मान के पढ़ोगे तो जीवन में कदी पड़ी नहीं पाऊगे मजह ही आगया बिलकुल ही अज़िए अज़िए मजह ही आगया चला अब क्या होता है मैं आपको दो चीज़े बताता है दोनों बाते देंस सुनना कि मिरे भाई को संट आ रहे हैं कोने 앞वा कुस्वाहर अभी कोस न तुमारे मुपब फैक के मारें गए दो मिनट रूओ बस तुम अब क्या होगा कि क्वेस्टिन अगर आपको इस रूप में दिया गया होगा इस रूप में दिया होगा तो केंदर रातर तो निकाल जी सकते प्लस वाई स्क्वायर प्लस चार्ज एस प्लस माइनस दो एफ वाई प्लस नौ बराबर जीरो मैं त्रौंग अब जल्दी इसे बताओ इसका केंदर और त्रिज्जा क्या होगी देख सकते हो कईसे हम जो कह रहे हैं ना इधर देखो इधर देखो तुलना कर लीजिए हाना देखो तुलना कईसे करेंगे तुलना करने पर भाईयो भेहनों चार जी बराबर कितना होता है दो जी है एक मिनट करेंगे कि भाईयो भेहनों गलत हो गया इसको ठीक करेंगे समझ आ गया बहुत संदार हो रहे हो तो दो जी बराबर चार तो जी का मान आ गया चार बटा दो काट दीजिए जी बराबर दो भाईयो भेहनों इसी तरह वाई की भी तुलना कर लो दो एफ बराबर माईनस ती तो एफ का मान भाईयो भेहनों माईनस तीन बटा दो आ गया इस समीकरण के साफ से जो मान होता है भाईयो भेहनों मान केंद्र केंद्र जो होता है समीकरण के साफ से माईनस जी और माईनस एफ होता है तो जी कितना निकला दो कर दो इसको माईनस का दो ऐसे लिख लो इसको ऐसे माईनस जी का मान कितना निकला दो भाईयो भेहनों एफ का मान निकला है माईनस का तीन वटा दो तो आप कहोगे भाईयों बैनों यह आ गया दो माइनस का दो और तीन बटा दो यह केंद्र आ गया का अगर भाईयों बैनों त्रिज्या भी ग्याद करनी है त्रिज्या का फॉर्मुला क्या होता है अंडर रूट ओर जी स्क्वायर प्लस f स्क्वायर माइनस c यह जी कितना है दो का स्कॉायर है माइनस तीन बटा दो का स्कॉायर और माइनस इसको हल कर लोगे तो आपके पास त्रिज्जा अब आप पढ़ ले बहुत बहुत हुआ इधर देखे पटापट अगर आप द्यान से देखोगे तो मान जो है वह आपके पास सारे एक काम करो इसको थोड़ा सा अगर आप यह देख लिए ना रिनात्मक तो नहीं आ रहा ना क्योंकि अपने एक्जामपल बनाया है और ली ऐसी चार प्लस नौ बटा चार माइनस नौ लिए यसी का मान मारी स्कार नौ है वे प्लस नौपध इसको प्लस स्कॉत कर सफर्श्य कड्G अब इसका मान निकाल के देखो चोभी मान आएगा वो इसका दर शुन कि अ स्क्रांड पहुज़ एंग शिरे क्लिए रहा है यह अब कि लिए रहे क्या है हलो इदर ऐसा ठीक है मन देख लो कि 15259 क्यों होते हैं बहुत सारे हÖ hostage 254-3 14 तुर है तो रूट 34 बटा 4 4 का बार का निकाल तो आ जाएगा तो रूट 34 बटा 2 खरीब कुछ आ रहा है कि जश्क तो इसका ज़ो अंसर आएगा रूट 34 बटा दो संसें कुछ अज़ा रहा है मतलब जो त्रिज्जा है वो इतनी आरी केशव मिश्रा हम कैसा बढ़ाते हैं यह हम भी बता सकते हैं आप लोग तो कैसे बता सकते हो सांती से पढ़ लो इसी में भलाई है यह क्वेश्चन है आपका और यह इसका अंसर है यह केंद्र है है और यह इसकी त्रिज्जा है और रही बात फ्वेस्चन की तो फ्वेस्चन जो है वो हमने अभी अभी बनाया है दो डाइग्राम से आप तीजे याद रख सकते हैं मैं चाहता तो आपको यह दोनों के दोनों आराम से बता सकता था लेकिन अगर आपको इसकी इसलिए आपको ध्यान रखनी है और यह मेजर फॉर्मूले हैं अगर ऐसा समीकरण होगा तो आप कैसे देख सकते हैं उनका केंद्र जो है वह इस फॉर्मेट के अंदर आपके पास केंद्र और त्रिज्जा जो है वह इस फॉर्मेट में देखने को मिलेगी कि यहां पर यह दोनों इस फॉर्मेट में देखने को मिलेगी इससे संबंधित क्वेश्चन में आपको बता दे जिसमें त्रिज्जा इस तरह से निकालेंगे केंद्र इस तरह से ग्याद करेंगे अगर यह मैठड़ आपको पता है अब जैसे कुछ को उदाराने माइनगे नगे वह कहेगा कि केंद्र 0ै तो X-0 का स्थ क्लस Y-0 एक बार पूरी समीकरन लिखो लेखें एकस ऑट च्ट .. बराबर आर्स्थ क्लस यह आपके पास सवह लोगिए अब इसे कहा रहा है कि इसके इसका केंद्र 0000 जो आप रखोगे एच और के जो है वो कितना है एच और के जो है वो 00 है तो आप कहोगे कि सर यह बन जाएगा एक्स माइनर जीरो यह तो पूरा स्टेप बाई स्टेप बता रहा हूं आपको बागी एक लाइन में आ जाएगा न साथ यह बड़ा नहीं छोटा वाल और होगा इसको छोटा वाल कर देना अगर बड़ा रोकावा तो इसको बड़ार कर Relig personnes ओड़ा कर लाना चलिए यह बन जाएगा एकस स्कुरर तो भरावर और अब यह कटना इसका अनसर है कुलियर आपको –3 और 2 तुरिज्जा यानि कि R आर का मान जो है वो कितना दे रखा है चार दे रखा है व्यापक चमी करने कि आ होता है X – H कितना है –3 तो –3 का holy square Y – 2 का holy square R square यानि कि 4 का square तो आप इसको लिख सकते हो एक्स प्लस तीन का होली स्क्वाइर प्लस वाई माइनस दो का होली स्क्वाइर बराबर चार का स्क्वाइर 16 तो यह आपके पास उपड़ आ गया जिस रूप के अंदर आपको समिकरन बनानी की यह के लिए रहे के सभी बच्चों को यह पॉर्शन हलो यह पॉर्शन के लिए रहे के सभी बच्चों को ओ भाई चैप्टर डिलिट हो गया तो भाई कहे पढ़ रहे हो मत पढ़िये अलग कता ही जहर है बेरुजगार आजमी यह तो जब हम कहे हैं कि यह चैप्टर इंपॉर्टेंट है एक्जाम में आएका कुछ समझ में नह आटा क्या ओ भाई कुछ कहा है नाम कि बहुत बढ़िया आगे देखिए वरत यह दे रखा है और इसका केंदर और इसकी त्रिज्जा ग्याद करनी अभी अब आप देखो क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा इन चारों टॉपिक में आज जो मैं आपको डिसकस करें पहले कॉंसेप्ट को समझेगे वरत इतना दिया हुआ है केंदर और तिज्जा ग्याद कीजिए दो तरीके है ग्याद करने कि या तो आप इसको पूंडवर्ग विदी से याद ग्याद करो दो मैथड़ है एक मैथड है आपके पास मैथड एक और मैथड दो पहला मैथड जो है वो क्या है पहला मैथड जो है वो है पूंडवर्ग विदी कर पूंडवर्ग विदी से और दूसरा मैथड है वो है तुलना करने पर तुलना करके ये वाला पार्ड जो है ये वाला ये जो है ये शौर्ट मेथड है अच्छा माक्स पूरे मिलेंगे इसमें इससे जल्दी होगा question माक्स पूरे मिलेंगे तुलना करोगे बहुत लंबा चला जाएगा अब आपको यहां पर देखो आपको पता है जो आपका व्या व्यापक समीकरण कितना होता है एक्स स्क्वाइर प्लस वाई स्क्वाइर प्लस टू जी एक्स प्लस टू एफ वाई प्लस टी बराबर जीरो ये व्यापक समीकरण तुलना करो तो मैं इसको सेकेंड मैथड से कर रहा हो ना second method से तुलना कर रहा हूं तुलना करेंगे अगर आपे तो कितना आएगा देखो 8x है तो मैं इसको लिख सकता हूं दो जी बराबर आठ तो जी बराबर आठ बटा दो यह आ जाएगा चार इससे इसको काट दो चार बार ठीक है और इसको यूँ समझ सकते हो कि जी का मान जो है वो समझ का सकते हो मान तो आई गया और दूसरा वाला जो है वो कितना है दो f बराबर कितना है तुलना करो देखो question कि कितना है प्लस का 10 है तो f का 2 f बराबर प्लस का 10 है तो f का मान आ जाएगा 10 बटा दू कहने का मतलब 5 यह 5 बार आगे तो आप कहोगे कि सर f का जो मान है वो कितना आगे 5 है क्या पूछा था केंदर और प्रिजय क्याद करने जी पता है f पता है और यहीं से हम इसी के बाद c का मान पर निकाल सकते है ठीक ह यह 3 मान आपको देखने को मिल गए अब केंदर की बात कर रहा है केंदर अगर हम केंदर की बात करें तो केंदर रता है माईनस g और माईनस f तो यहाँ पर g का मान कितना है चार तो यह बन जाएगा माइनस का चार और f का मान कितना है पाच तो यह बन जाएगा माइनस का पाच अगर हम बात करें त्रिज्या की तो त्रिज्या बन जाती है अंडर रूट g स्क्वाइर प्लस f स्क्वाइर माइनस 3 जी स्क्वाइर प्लस एप स्क्वाइर माइनस सी यहां से जी का मान कितना था चार चार का स्क्वाइर प्लस पांच का स्क्वाइर माइनस सी का मान माइनस है तो यह प्लस का बन जाएगा तो यहां से आप देख सकते यह बन जाएगा चार का स्कॉायर 16, 5 का स्कॉयर 25 और आठ तो यह आपके पास रूट में कुछ ऐसा बन जाएगा 25 और 25 और 16 और जोईस और पचीस तो यह बन जाएगा 9, 4, 9, 50 यह आ जाएगा 9, और 9, 50 और 9, 50 को आप लेख सकते हो साथ लिकाई क्योंकि इसकी यूनिट नहीं पता इसलिए हमने इसका तो त्रिज्जा जो है आपके पास वो कितनी बन गई साथ दिकाई बागी दो चीज़े तो आपको पहले से पता थे केंदर आपको पता लग गया था केंदर के अलावा आपको तरिज्जा अब यह शॉट मैथड़ है आप चाहो अगर लेंदी मैथड़ से करना तो यह कोशन बहुत ही जादा लेंदी हो जाएगा सब है कि क्लियर एक्या यह सभी बच्चों को है अलो क्या आप लोको को पॉइंट के लिए अए सभी को है क्या आप सभी लोगों को यह पॉइंट के लिए हैं कि लिए तो आगे चलेंगे time कराब नहीं करेंगे त्रिज्जा कोई भी रूट में निकाल के माइनस मत कर देना क्योंकि माइनस अगर आपने कर दिया तो मामला भिगड़ जाएगा पूरा त्रिज्जा एक लंबाई होती है लंबाई कभी भी रनात्माग नहीं होती क्या बता हूँ टेक बच्चा को आँए el Gast रहां सर, वह भी बता दो वह क्या से वह बहुत अच्छा है, बस आप वह में क्या बता नहीं बता नश्युक्ति में किलियर हो गया अच्छे से उम्मीद करता हूं आपको वरत वाला भाग जो है वो अच्छे से आपका के लिए हो गया होगा इसके बाद आपके पास एक क्वेशन और आता है यह क्वेशन क्या है इस क्वेशन को मैं समझा देता हूँ प्राय आप लोग एक बार करके देख लाना मैं आपको छोटा सा इंटे देता हूँ इस क्वेशन को करने का बिंदू दो और माइनस दो और तीन चार से होकर जाने वाले उस वरत का समीकरण क्यात के यह जिसका केंद्र रेखा इस पर इस्तित है इसका डाइग्राम समझ दो चीज़े के लिए रो जाएंगी यह यूं कहना जा रहा है कि एक आपके पास ऐसा वरत है इस वरत के उपर कोई भी दो बिंदू इस्तित है कौन कौन से दो और माइनस दो दो और माइनस दो और उसके अलावा है तीन और चार से काम करते हैं यहां कर लेते हैं इसको दो और माइनस दो और यह हम कर लेते हैं तीन और चार अब इन बिंदूों से होकर यह गुज़र कि यह थो अच्छी बात है अब कि आपको इस व्रत का सब्यक्राण क्याद करना है और इसका केन्दर जो है ह कि इसका केंदर जो है ये केंदर फ! कि इसका केंदर जो है वह रेखा szlay बराबर दो वर locals लेते अव्य सब्सक्राइब yea is a यह एक रेखा है किसे कर और सभर्स उसने कर है कि आप एक बाद बता अगर यह केंद्र पर हिस्स्थी थे और के मिल रज़ाि Mia के होता है होता है ना तो देखो एक्स प्लस वाय बराबर दो है कि माना व्रत के केंद्र केंद्र यह है एच कॉमा के तो आप कह सकते हो ना कि यह क्योंकि केंदर पर रिस्तित है बाई इस बिंदू से होकर गुजर रही है तो यह जो h और k है यह इसको satisfy करेंगे और इसको संतुष्ट करेंगे तो h plus k बराबर 2 यह समीकरण बन गई एक पहली समीकरण यह बन गई दूसरे case में अगर हम बात करें चुकि हमें पता है वरत का समीकरण क्या होता है वरत का समीकरण होता है एक माइनस ह का whole square plus y-k का whole square बराबर r square होता है त्रिजा तो आपको नहीं पता तो एक काम करते हैं हमें पता है कि इस बिंदू से ओकर गुजर रही है एक बार यह बिंदू कि दोले ले तो एक बार यह बिंदू ले ले लेता है ठीक है तो एक समीकरण मन जाएगी तीन माइनस हाँ होल स्कॉयर एक मन जाएगी चार माइनस के का whole square बरावर समीकरण संखिया 2 और एक बार मान लेते हैं इस विंदू से ओकर गोज़र रही है तो 2-H की whole square माईनस 2-k की whole square बरावर R square समीकरण 1, 2 और 3 को हल कीजिये ratings का क्योंकि 3 आपके पास मान ग्याद करने है ठीक है तीन मान चंदरकान जी धन्यवाद बहुत बहुत आपका तीन मान आपको ग्याद करने हैं यापट H, K और R तीन मान ग्याद करने हैं तीन ही समीकरण दीगी जिए दोनों को हल कीजी आप दोनों को समीकरण 2 और 3 को बराबर रख सकते हो खाइखांग, तो क्यों बराबर राक्यों कि यह भी r के बराबर के बराबर है और यह भी z Connect के बराबर है, तो समीक्रण 2 और 3 को हड़करके, एक समीक्रण मनाई और फिर उसके बाद उस समीक्रण को हलकरके kare चर्ण fork the и clickında ग्याद कीजिए clear मैं आपको यहां लिख देता हूँ है एच के वे आर कमान समीं करन एक दो प्यत्तीन को हल करके प्राप्त करना है क्लियर और यह आपका होँम वर्क है हिंट मैंने दे दिया इतना सा काम आज आपको करना है फिर चीज देंगी क्लियर यह शेए बिलकुल बायलोजिक क्लास होती है बिलकुल होती है साब बिलकुल होती है बिल्कुल पाइलोजी की क्लास होती है और कोई यहां तक का अगर किशे को कोई डाउट हो तो वह पूछ सकता है बालक ऐसा कोई भी बालक जब निश्चित समाकलन की क्लास होगी तब वह पॉइंट करा दूँगा फिर क्यों परिशान हो रहे हो कि लिए अब क्वेशन देखो फटाफट प्रस्णावली के जो की फटाफट फटाफट कर लेंगे जल्दी से ज्यादा नहीं है जो क्वेशन आपको नहीं आते हैं कमेंट सेक्षिन में लिखना है कि सर यह क्वेशन्स की मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगा थीक है ये सभी बच्चों के लिए है request है concept मैं बता रहा हूँ questions एक बर आपको try करने नहीं समझ में आते हैं तो आप मुझे comment करके पूछ सकते हो कि sir ये question जो है वो हमें समझ में नहीं आए अगे अगे आप देख सकते हो केंदर 0 है और 2 है समीकरन क्या बनेगा व्यापक समीकरन की सबसे पहले हम बात करेंगे जो कि है x-h का whole square x-h का whole square plus y-k whole square बराबर r square है तो केंदर है अगर 0-0 तो x-0 whole square plus y-2 whole square बराबर r कितना है दो तो 2 का square तो आप यसे लिख सकते हो x square plus y-2 whole square बराबर 4 और ये आपके पास इसका अंसर आ जाएगा बरत का समीकरन क्यात करना था ये बरत का समीकरन होगे इतने से question है 12th match की class जो है वो तो obviously आपको बताई पड़ेगा और सारी question अगर मैं करा दूँ माँ तो तुम लोग क्या करोगे हम का कह रहे हैं अरे असल में biology की class होती है भाई का है परिसान हो रहे हैं हम कहते हो रहे हैं biology की class होती है आगे देखो पेंदर इतना है त्रिज्जा एतनी है तो आप क्या कहोगे सब केंदर वगर माइनस दो है और त्रिज्जा एतनी है व्यापक समीकरन में अगर हम बात करें तो x माइनस h कितना है माइनस दो इसका whole square प्लस y माइनस k का whole square बराबर 4 का square तो यहाँ पर आप देख सकते हो x माइनस माइनस प्लस दो का whole square y माइनस 3 का whole square बराबर 4 का square जो की है 16 हो गया इस टाइब के question है जो आप लोगों को एक बार try करने है एक question यह देखो यह तो सेम ही है केंदर इतना है और तरिज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् तो यहां पर आप देख सकते हो, X प्लस A का होल स्कॉायर, यहां से Y प्लस B का होल स्कॉायर, बराबर A स्कॉायर, बराबर A स्कॉायर, माइनस B स्कॉायर जो है, वो आपके पास आजाएगा, simple सा, clear है सब बच्चों को, अब अंकित तिवारी को कोई जवाब देगा, यह विचारा परिशान हो रहा है, इतनी बार बोल दिया, कल मैंने बहुत अच्चा मैसेज पढ़ा था, मैसेज पढ़ाता हम अब लोगों को, पढ़ो देखो, बड़ा गजब का मैसेज है, सुनना, अच्छा लगएगा सुनकर, यह कुछ इस प्रकार है, कि शास्त्रों के अनुसार, निम्न महापुरुशों को, अमर्ता का वर्दान प्राप्त है, अमर्ता मतलब, जो लोग अमर हो जाते हैं, जो लोग कभी मरते नहीं हैं, एसे लोगों को अमर्ता हम कहते हैं, तो शास्त्रों के अनुसार, निम्न महापुरुशों को, अमर्ता का वर्दान प्राप्त है, इनमें हैं, राजा बली, अश्वत थामा, वेदव्यास, हनुमान जी, विभीशन, करपाचार्र, परशुरान, और रिशी मारकंडे, और यदि आपका नाम, यदि आपका नाम उप्रोग्त सूची में नहीं है, तो किरपा मास्क पेने, सामजिक दूरी बनाए रखें, और सैनिटाइजर का उप्योग करें, अध्योते रहें, अच्छी लेकि मुझे लाइन पढ़कर, मैंने का बिल्कुल सही लिए रखाए, येस चले आगे चले, खा भईया इम्राज, पगला गए हो क्या, ओ भईया इम्राज, पगला गए हो क्या, छलो, आगे चलते हैं, अगे लिए अच्छे से कॉश्चन की तरफ चलते हैं, अब या कोश्चन है, अब ये एक ही जैसे क्योश्चन केंदर और त्रिज्जा ग्यात कीजि, अब आपको पताए किसलिक की इनदर क्या है, अगर इसका केंदर निकालना है तो सबसे पहले आपको इसको convert करना पड़ेगा किस रूप में इसको बनाओ आप x-h k whole square plus y-k का whole square बराबर r square के रूप में इस रूप में अगर मैं इसको बनाता हूँ तो एक question कुछ ऐसा बन जाएगा x-minus-5 का whole square y-3 का whole square 6 का square तो केंदर जो है इसका वो बन जाएगा h, k h कितना है minus 5 और k कितना है 3 तो यह आपके पास आ गया त्रिज्जा जो है जिसे हम r से दर्शाते हैं वो बन जाएगी 6 हो गया क्या करना था इस question बताओ class कब तक चलेगा यह हमसे मत पूछो या यह मत पूछो आप बाकी कुछ बाकी के question आप लोग ट्राय करोगे किसी question में अगर कोई doubt होता है तो आप मुझे comment section के अंदर वो question पूछ सकते हूं क्लियर है एक question और बता देते हैं चलो अगर आप इस question को ध्यान से देखो तो इसका जो व्यापक समीकरण था वो था x square plus y square plus 2gx plus क्यूंकि मैं चाहता हूं पहले आप लोग question ट्राय करो अगर नहीं आएगा तब मैं बताने के लिए आपको परिशान मत होना तो आप देखो यह दो जी है तुलना करने पड़ना न दो जी बराबर माइनस चार है तो जी बराबर माइनस चार बटा दो काटा पीटी कर दो यह आपके पास आगया और दो एफ बराबर माइनस आठ है एक मिनिट यहाँ पर शायद वाय होगा यह बाई साब की वेश्चा कुछ गलती होगे वाकि वाय होना चाहिए आपकर माइनस आठ बटा दो है माइनस का चार आजायला काटने पर तो यहाँ से एफ का मान जो आपके पास आगया वो माइनस चार है ठीक है और पीश्री चीज़ जो थी वो तरिज्जा थी तो सबसे पहले अगर हम बात करें इन दौनों के केंदर की है कि तो केंदर है माइनस जी और माइनस एक तो माइनसद यहाँ एक दो माइनस दो है तो माइनस दो है बात करें आ तो तौनित कैंदर बनेंगे वो बनेगा आपके पास दो और इसी तरह से अगर हम बात करें तुरिज्जा की तो तुरिज्जा जो है आपके पास वो कितनी है अंडर रूट जी स्क्वायर अगर यह टॉपिक आपने आज का आज जी रिवाइज कर लिया मेरी क्लास के बाद सब तो आपको याद हो जाएगा अदरवाइज आप भूल भूल जाओगे जी कितना है जी कमाने माइनस दो माइनस चार ती कमाने माइनस पैतारिस तो आप इसको देख सकते हो यह आजाएगा चार तोला और पैतारिस शोला और चार बीस तो चालीस पचास साथ पैतारिस और इसको देखो सोला चार बीस हो जाएगा और पैतारिस हो जाएगा तो 65 के करीब आजागा रूट अंडर रूट 65 जो है वो इसकी त्रिज्जा बन ले है कि लिए रहे है बहुत बढ़िया कि लिए रहे क्या सभी बच्चों को कि येस क्या सभी बच्चों को क्लिए रहे क्या अच्छे से एकदम ऐसा कोई टावर तो नहीं जिसको क्लिएर नहीं हो कि येस जल्दी जल्दी बोलो यार ऐसे दीरे दीरे बोलोगे तो कैसे काम चलेगा बताओ कि येस जल्दी बच्चों को कि येस जल्दी बच्चों को है नके बड़ी य diary कुण आधन सु है एक बचच्छा कहरा है बला शर्षक्रात प्रशंद संक्या नाइन भी बता दो सँ आगे चले एक बच्च्छा कहरें ऊक्राशन संक्या 9 बता दो चलो नाइन बता देता हैuard circular आप Blue को सांतिक इसकी ओ बैई देखो करो तुलना देखो में समीकन क्या होती है परिस्तां मत वहां करो यार एस शुट शुट बातों को X स्कुआर कि वाई स्कुआर अगर आप इसमें द्यान से देखोगे न तो इसके अंदर के पास X स्कुायर और Y स्कुआर जो है इनके गुणांग दिए गए हैं सगे घो तो कि वनाथ दिएगए हैं काहें काहें नहीं कर सकते हैं व्यापक समीकरन अब अगर हम देखें कि तुलना नहीं कर सकते हो तो यह काम करो दो यह चोटी-चोटी बात को लेकर इतने परेशान हो जाते हो देखो तुलना करो इससे यह जो व्यापक समी करन है न इससे तुलना कर लो इसकी तो 2G पराबर X का गुणा कितना है माइनस का एक बटा 2 तो G का मान कितना आ जाएगा माइनस का एक बटा 4 फिर उसके बाद 2F बराबर 0 है यह नहीं 0 तो F का मान 0 C C के मान के बात करूंक तुलना करो है यह नहीं 0 इन तीनों के आधौर पर जबकि आपको पता है अगर समी करण ऐसी हो तो के इुदो होता है इसका माइनस जी और माइनस F माइनसजी का मान कितना माइनस एक बटा 4 और एप कमान कितना है तो जीरो है इसका तो मामला ही खतम तो एक बटा चार और जीरो आ गया और त्रिज्जा जो है ऐसे परिशान हो जाते हो कि बस पूछोए मत किसा अब चोटी-चोटी सी बात को लेकर ऐसे परिशान होते जाते हैं लगता थोड़ आसा कुटी-चोटी-बात को लेकर रोने लग जाते हो कि यस किलिए रहे सभी बच्चों कोई टॉपिक हम कि ओ भाई कि लिए रहे क्या को भाई कि लिए रहे क्या कि क्वेश्चन आपको अपने अकॉर्डिंग ही करना है फिर इसे बोल रहा हूं क्वेश्चन आपको अपने अकॉर्डिंग ही करना है फिर इसे बोल रहा हूं कि यह दे को पूर्ण वर्ग से बता दीजिए यह ले पूर्ण वर्ग है एक्जाम में कम समय में मैक्जिमम पार्ट कवर करना है ना कि आपके पास तीन गंटे से ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा ओ भाई ओ भाई यह तेरवे कितने डिमांड क्यों आ रहे भाई तेरवे में ऐसा क्या है ओई शक्तिमान तेरवे मैं ऐसा क्या है बे चलो एक बार तेरवा भी बता यार तुम लोग चंट तो बहुत हो सा लोग तुमने एक के करकर के सारे क्वेशन मुझसे करवा लिया है मतलब आप देखो पहला करा दो दूसरा करा दो मैंने काता मैं स्रीफ टॉपिक पढ़ाऊंगा क्वेशन आप लोग तुम लोग तो बहुत ज्यादा इंटैलिजन निकले एक नेका आठवा करा दो एक नेका नवा करा दो एक तेरवा करा दो अब भढ़िया चलो तेरवा भी बता देता हूँ पिर पिर किसी ने लिखा देखो तेरवा बहुत एजी है मैं फिर कहता हूँ हर इंसान के लिए यजी और हाड अलग-सा है हर इंसान के लिए easy और hard अलग-अलग होता है इस question को समझते हैं प्रहले question में क्या दिया है कि 0,0 से होकर जाने वाले व्रत का समीकर्ण ग्यात कीजिए जो निर्देशांग को पर A और B अंतखंड बनाता है यहां से जा रहा है जिरो कॉमा जिरो कॉमा जिरो से होकर जाने वाले व्रत का समीकर्ण मान लेते हैं कि यहां से जा रहा है जिरो कॉमा जिरो है और जो निर्देशांग को पर क्या लिख रहा है शांग को निर्देशांग को लिखावा है यह अक्षो लिख रहा है निर्देशांग को लिखावा है यह अक्षो लिख रहा है निर्देशांग्षो कोई सब्द होता है कि निर्देशांग्षों शांग्षों शांग्षों वाला कि लास कब तक चलेगी जब तक सांस है तब तक चलेगी मिल जान तो एक काम करते हैं एक लाइन ऐसे बना लो और एक लाइन ऐसे बना अब आप पुछोंगे सब फालतों की बाद क्यूं देखाता हूं एक मिल्टों करो थोड़ी से सबर करो मजी आ जाएगा बस देखो क्या होता है कि जब आमने दस्वा जैप्टर पढ़ाता कौंज दाओ तो अंतकंट रूप पढ़ाता ऐसा है ना इसमें यह अंतकंट रूप था कि डाल अंतकंट रूप और इसके अंदर यह कितना था यह और 0 और यह कितना था है इसे कि बात कर एक क्वेश्चन समझो चीज़ें आसान हो जाएंगे अब जैसे यह तो यह तो केंदर निकालना केंदर निकालने का तरीका क्या है यह इंदर निकालने का सिंपल तरीका है यहां से लंब टालगों तो बराबर बागों में काटा पीटी कर ले गाएगी, तो यह बन जाएगा 0 प्लस A बटा दो, और दूसरा वाला बन जाएगा B प्लस 0 बटा दो, यह जो निर्देशांक है, यह A बटा दो और B बटा दो आ जाएगा, तो केंदर जो है, वो कितना आगे, यह बिंदू P मांग इसको, ठीक है, अब आप क्या देखोगे, इसमें एक बात नोट करो, कि इसको मैं O मान लेता हूँ, अब पी ओ जो है, वो व्रत की त्रिज्जा है, माना, व्रत की त्रिज्जा जो है, वो पी ओ है, तो दूरी सूत्र से, दूरी, सूत्र से, क्या, दूरी सूत्र से, O P या P O बराबर रूट, यह बन जाएगा, A बटा दो, माइनस जीरो का होल स्क्वाईर, और B बटा दो, X1 माइनस, X2 माइनस X1, Y2 माइनस वाइन का होल स्क्वाईर, और O P जो है, वो इसकी त्रिज्जा आ गे, तो इसे आप लिख दो, रूट में, A बटा दो का होल स्क्वाईर, और इसको अगर मैं R लिख दो, तो किसी को कोई आपती तो नहीं, R और यह बन जाएगा, B बटा दो का, फोल स्क्वाईर, R का मान तो पता लगी गया, यह आपके पास, एक आपने important काम कल लिया, क्यों, क्योंकि, आपको निकालना है वरत का समिखरन, और वरत का समिकरन के लिए 2 तो आपके पास बिंदो होने चाहिए, 2 बिंदो होने चाहिए न, एक तो केंदर होना चाहिए, तो केंदर तो निकाल लिए, हमने कितना आगया कि ए बटा दो और कैसे त्रिज्जा भी निकाल लिए फॉर्मूला क्या होता है कि अगरत का कि समी करण एक्स माइनस एच का होली स्क्वाइड वरत की त्रिज्जा यहां लिख दे वरत के केंद को कि वरत का ट्वेल्थ क्लास वाले बच्चे 6-6 गंटे पढ़ते हैं और तुम्हारी हाला तब ही से खराब हो रही है कैसे पढ़ोगे अगले साल कि हां कैसे पढ़ोगे अगले साल कि एच का मान देखो कितना है एच का मान है एबटा दो इसका होली स्क्वाइड और आर स्क्वाइर का मान कितना है आर स्क्वाइर का मान आ जाएगा एबटा दो का होली स्क्वाइड और दी बटा दो का होली स्क्वाइड यह आपके पास एक मस्त से चीज आ जाएगी जो कि उसका समी करान है सर इसी साल पढ़ेंगे हमें तो नहीं लगता इस साल पढ़ेंगे तुमारे हरकते देखके तो बिल्कुल भी नहीं लगता हमें तुम लोग तो ऐसे रोते रहते हो और गया जबूक है और जाख़े एक six घ्रत पंदरत आदा जाएंतल कि तो बस में इसे वाली इसनीर के गलांगा को बाकिवाण से प्राइक्टिस पर आपको satisf पुलो प्रॉमिस करोर्ब हम राह संगर्श की जो चलता है वही सुंसार बदलता है जिस निती है चींता कि क्या बाद है कि प्रॉमिस करो पहले कि बोले सर ऐसे लिखो कि सर हम अगली वाली प्रिश्णावली के क्वेश्चन अपने इसे ट्राय करेंगे आप कंसेप्ट समझा देना तब तो मैं पंदरवा बता हूंगा बाकी नहीं बता रहा हूं कि अब लोली पॉप नहीं है जो बाद में किसी ने मना किया तो कता ही जहर पोड़म फाड़ी चालो हो जाएगे फिर मारें यह उल्टा लटकाई कि मुद्यों को एक किरा सोला कि वह थक जाते हो कि आप लोग पढ़ते पढ़ते हैं कि अच्छे घर से आते हो माबाप इतनी मेहनत करते हैं फिर भी थक जाते हो पापा भी शायद तुमारे अगर कल बोल दें कि आर आजम थक गए हैं जब से पैदा हो यह कभी सुने उनके मूँसे कि उन्होंने ऐसा काओ आजम थक गए हैं आजम नहीं जाते हैं कामते कभी कह पाए उन्होंने नहीं का नहीं जाते हैं कि सोचो एक दिन अगर पापा बोल दें कि या राजा हमारा मन नहीं है ठके होए हैं आजम घर पर ही रहेंगे पैसा लगेगा आप लोगों को अले पड़ा करो बे घरवाले बहुत पैसा लगाते हैं तुमारे उपर पड़ते नहीं हो बहुतों पड़ा करो बहुत पैसे लगाते हैं घरवाले जिस दिन पापा ने बोल दिया कि हम धग गया आज से तुमारे लेने के देने पड़ जाएंगे इसलिए कोशिश करो कि वह अगर आठ गंटे दस गंटे बारा गंटे खेत में मैनत करते हैं तो आ माता फोड़ी करते हैं तो इतना तो कर्तव्य बनता है मनुष्य होने के ना दें कि चार घंटे तो किताबों से माता फोड़ी कर लो कि वो देखो एक क्यारा सत्रवा कुश्शन और बता दे और बता दे सत्रह अट्कार ऑंगनीज बीच इकिस बाइस लिख दे सब कि ऐसा नहीं है कि कुश्शन छूट जाएंगे अगर मुझे लगेगा तो एक वीडियो और बना देंगे क्या में काम है कंसेप्ट समझाना कंसेप्ट पर काम करना जरूर गई पहले कि चलो यस पानी पीके आवी ताजगी पानी में कुछ मिलावा नहीं था ऐसा सोचना मत कि सर एकदम एनर्जेटिक होगे इसका मतलब पानी में कुछ मिलावा था चलो बाई पंदरवा कोश्चन पर चलते हैं यह रहा और सोलवा कोश्चन तुम्हारे काका जी लिख गए थ कि यह जो कालू राम बोल रहा था कि कि पंदरवादे को अठारवा पॉसंत वर काका लिखके गए हैं आपर बोड़ पे अब उल्टा लटका के मारेंगे बे चलो आगी देखो यह क्या यह बिल्दू इस वरत के अंदर या भर इसकी तया नहीं अगर हम इसकी बात करें इस समीकरण की बात करें तो यह समीकरण का जो वास्तविक रूप है वो है एक्स मनेस माइनस जिरो का होल स्कौायर वार माइनस जिरो का होल स्कौायर और इसको लिख सकते हैं पांच का स्कौायर इसका मतलब हुआ एच के है 00 और का मान है 5 गर की बात है सिंपल सी आगे चलो अब अगर इसमें हम दियान से देखें ये बिंदू और इसके निर्दिशांग इसका जो केंदर है उन दोना की बीच के दूरी निकाल लेते हैं दूरी निकालने से पता लग जाएगा ब्रत के अंदर है या भार है तो हम क्या करते हैं मान लेते हैं इसको बिंदू पी मान लेते हैं कि यह तो ओ गया जीरू-जीरू और बिंदू पी जो है वह माइनस का दो दशमल पांच जैसा ही मैंने काना क्वेश्चन गुमा नहीं और तुमारी खोपड़ी चलना चाले जाते हैं देखो तो ओपी निकालने तें दूरी सुत्तर से कि एकस्टू माइनस एकस्वान का होल स्कॉयर माइनस दो पॉइंट पांच का होल स्कॉयर क्योंकि जीरू है ऑर माइनस जीरो का होल एक कीड़ पॉइंट पांच माइनस जीरो का होल स्कॉयर ओपी की अगर हम बात करें तो माइनस का दो प्उइंट पांच का होल स्कॉयर ऑर तीन पॉह अलिस उक कॉ पीछे से दो बार मीचे लग जाएगा कितना है रदा सेना सो जाएगा से पुइंट पच्छिस हो जाएगा और यह कितना है 35 तीन चुग बारा दसमलों पच्छिस हो जाएगा बारा चाहरा अठाहरा दसमलों पच्छास हो जाएगा स्क्वाइर रूट की अगर हम बात करें तो आप लोगों को द्यान होगा कि यार तीन का स्क्वाइर गितना होता है नो चारका शोलड और पांच पच्छिस और अठाहरा दसमल्ड पांच है तो इसका मतलब है कि 5 से छोटा ही होगा इ का मतलब है ओपी का जो मान है वो छोटा है किस से आर से इसका मतलब है आर से छोटा है एक काम खी जीएगा आइसा लेजिए गोला और यहां पर लीजिए बिंदू की थेहरा तुमार बिंदू यहां जीरो जीरो और यहां पर अब यह आर है अब वो जो बिंदू है वो जो बिंदू है माइस दो कॉमा पांच और तीन कॉमा पांच जो है तीन पॉइंट पांच जो है वो आप अगर ध्यान से देखो हमने निकाला ओपी ओ यह रहा यह ओ है मान लेते हैं वो बिंदू यहां पर होगा अब आप बोलोगे यहां पर क्यों है अरे क्योंकि भाई छोटा है न से आप समझे रहे हो आर का मान जो है वो ज्यादा है किससे उस बिंदू की बीच की दूरी से तो इसका मतलब हुआ कि यह जो है वो छोटा है यानि य चार और पांच के बीच का कोई होगा चार चोक 16 पांच के सम्तिंग का कुछ होना ची है चार प्रण जिरो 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 एक बता रहा है तो इसका मतलब है कि वरत के अंदर इस्तित होगा बिन्दू दिया गया बिन्दू माइनस दो पॉइंट पांच और तीन पॉइंट पांच वरत के अंदर इस्तित होगा आई बात समझ में ससरों आई के नाई है कि हम एसल के बच्चे है एसल के बच्चे हैं तो जयासो के चक्कर में नहीं पढ़ते हैं शाथ गंटे के लेक्चर के बाद डीपी पिट्रन्ट शॉल करते हैं बहुत बढ़िया अजे तुम्टों बहुत ही जादा आगे निकल गए बाबू छलिए आगे का क्वेस्टन शॉल करते हैं और गाजिपुर वाले चच्चे आइदर आ जाओ पटापट अब दूसरे नंबर पर आता है पैरा बोला ब्रेक चाहिए या नहीं चाहिए जल्दी ब्रेक चाहिए तो ठीक नहीं चाहिए तो भी ठीक ये शर्थ हमारी इच्छा है अले बाबार ब्रेक चाहिए क्या अब हाँ या ना बोलो फटाफट टैंड नहीं है एक्स्ट्रा एक्टिट्यूड डवल्यू आरेस कहां से आये हो तुम लोग यार एक क्यारा बीयर चाहिए वाह ये ले बीयर एक क्यारा छुट्टी चाहिए उन्टा लटका के मारेंगे तुम्हें भी पढ़े नहीं ते वन सॉट लिखा तब पर यह हुए ना कोई बात चलो आगे चलते हैं पहरा बोला परवली प्रकार की विमारी है जैसा कि आपने देखा एक आपके पास टॉपिक था जब हम शुरुवाती क्वेशन करवा रहे थे जब तुम सो रहे थे आइसा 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 बहुत सारा पाइसा पाइसा कहां गय गए कहां गय गए कहां गए परवले ये रहा, परवले के अगर हम बात करें, जो कि most important है, एक परवले तल के उन सभी बिंदों का समुच्य है, जो एक निश्चित सरल रेखा और तल के एक निश्चित बिंदू जो रेखा पर इस्थित नहीं हो से समान दूरी पर इस्थित है और ये हमें बिल्कुल समझ में नहीं आया वापस पढ़ेंगे एक परवले तल के उन सभी बिंदूओं का समुच्चे है जो एक निश्चित तरल रेखा और तल के एक निश्चित बिंदू जो रेखा पर इस्थित नहीं है से समान दूरी बात इस्थित है मुझे पता है कि आपको ये भी समझ बें नहीं आया होगा इधर देखो अब सबसे बाहिले बात कर रहा है एक रेखा की यह एक रेखा है रेखा है पुरा मतमानी अगर जिसका विनाम रेखा हो रेखा है सीधा है ना रेखा तो सीधी ही होनी चाहिए वैसे टेड़ी होगी तो दुखदाई देड़ी अब यह यूँ कह रहा है कि एक परवले जो है तल कि उन सभी बिंदू का समुच्चे बाढ़ जाने कर दो रहे हैं एक निश्चित सरल रेखा यह रही यह लिख लो कि या भाई एक सरल रेखा है कि तल के एक निश्चित बिंदू से समान दूरी पर है इस बिंदू की है और एक बिंदू है यहां पर यहां पर यहां पर यह ऐसा कहना चाहरा है कि यह बिंदू जो है यह दूरी और यह दूरी बराबर ही इसी तरह से कि एक दूसरा कोई बिंदू है इसी तरह से एक तीसरा कोई बिंदू है इसी तरह से इनकी बहुनाओं को समझ सकते हूं, यह जो दूरी है, इसकी यहाँ से और इसकी यहाँ से समान है, यह तो बराबर बीच में से निकाल देते हैं, थोड़ा सा आसान लगेगा, टेड़ा है कि टेड़ी है, अब कौन सा सीधा सारफ टेड़ा तो अभी भी है, ऐसा मन लेते हैं, और इसी तरह से इसकी इस बिंदो से दूरी और इसकी इस बिंदो से दूरी बराबर है, इसकी इस बिंदो से दूरी और इस बिंदो से दूरी बराबर है, इसकी इस बिंदो से दूरी और इसकी इस बिंदो से दूरी बराबर है, कि यह जो बात कहना चाहरा नहीं इसको समझ जाओ आप चीजे थोड़ी सी आसान हो जाएगी इन बिंदूओं को अगर मैं मिला देता हूं इन बिंदूओं को अगर मैं मिला देता हूं तो यह कुछ ऐसा गंदा से शेप बन रहा है कि यह यहां से चाहिए आपको दबावा सा लग रहा है पर यह सीधा है कि यह जो दूरी है यह जो दूरी है और यह जो दूरी है वो बरावर है यह जो दूरी है और यह जो दूरी है वो बरावर है इसी तरह से यह दूरी और यह दूरी बरावर है यह दूरी और यह दूरी बरावर है यह सब आपस में क्या है बराभर बात समझेजल्धे। सिंपल से बात बता रहा हूं बड़ी प्यार से। आप देख सकते हूं यह बराबर है, एक को ध्याँ ट्रकों. कि यह जो लाइन है ना सरल रेखा कि इसको हम बोलते हैं नियता नियता इंगलीज में इसको बोलता है डाइडेक्ट रेक्स और यह जो बिंदू है इस बिंदू को हम बोलते हैं फोकस या फोकाई भी बोलते हैं इसको तो इसको बोलते हैं वैसे ना भी माइनस एक ओमा जिरो आई बात समझ पर मेरी बात समझ में आ रही है लल्लेन टाआप तो ठीक है बात समझ में आ नीचे बस क्लिए रहे कि हाँ तो मैं वही चीज बता रहा हूँ आपको तो यह जो बिंदु है आपके पास इस बिंदु को माले लेते हैं p पीवन इस बिंदू को मान लेते पीटू और यह नबे डिग्री होता है द्यान दखना यह आपके पास पीठी पिर पीफॉर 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 पीफाइट और बहुत सारे होते हैं अब जरूरी नहीं है ऐसा ऐसा जरूरी नहीं है कि यह दूरिया तो बरावर है ना यह बरावर है पर ऐसा जरूरी नहीं है कि हर ऐसा दिखने वाला शेप परवले ही हो पास बोल रहा हूं यह जरूरी नहीं है कि यह परवले हो पेज़्जदी करवा दिया तुम लोग ने जरूरी नहीं है कि ऐसा दिखने वाला शेप परवले ही हो इसलिए कंडिशन क्या है कि इस बिंदू से इसकी दूरी यह बिंदू भी है यह बिंदू भी यह बिंदू सी ले लो यह बिंदू डी ले लो इसकी दूरी इसकी दूरी इसकी दूरी सबकी क्या है बराबर होने चाहिए तब जाके परवले बनेगा अन्यता बरवले यह बनेगा तो आप यह कह सकते हो कि भाई यह आइसा है यह जो AP1 की जो दूरी है वो बराबर होगी AF के A F के P to B की जो दूरी है या इसको बोल सकते हो P1 A P to B की जो दूरी है वो बराबर है इसके B F के और P3 C की जो दूरी है वो बराबर है P3 के और ऐसे बहुत सारे केस आप यहाँ पर बन सकते हैं बहुत सारे बन सकते हैं कोई fix नहीं है ज़रूर नहीं है कितने है इससे ज़्यादा भी बन सकते है यह देखो समाकलन पढ़ा दीजिए अपर कहां से आये हो बे कहां से आते हो तुम लोग यार समाकलन समाकलन इतनी बार पढ़ा दिया पिछले साल पढ़ाया इस साल फिर पढ़ाया महां जाओ वीडियो देखो ऐसे आंकों से ढूंड़ो उसको एप्लिकेशन डाउनलोड करो लिंक मिल लाएंगे सारे तो इस तरह से बनता है परवल परवले के बेसिकली चार अलग अलग प्रकार आपको देखने को मिलेंगे वो चारो प्रकार में आपको बता देता हूं फिर उनके समीकरण पर चर्चा करेंगे कि इसकी समीकरण कैसे बनेगी तो परवले के चार केस बनते हैं कौन कौन से वो देखो एक काम करते हैं चार आजाएंगे के हैं आपको एक और मना लेता है चौन कौन अब आपको इन चारो को समझना है कि चारो कैसे होंगे अब anal के चार इन चारों के चार समीकरण बनेंगे कि ठायगरान बता हैं फिर समीकरण पर चर्चा करेंगे तो देखो क्या-क्या बन सकता उन्हें मैं आपको एक बाद और बताता हो एक ऐसा बन सकता है और ऐसा बन सकता है जिसकी तरफ मुझ खुला होता है उसको हम बोलते हैं एक्स अक्ष के सम्मित यह सेम एक्स अक्ष के सम्मित यह वाई अक्ष के सम्मित और यह वाला यह भी वाई अक्ष के सम्मित कुछ छोटी चोटी से बात है हर एक को कहा द्यान है तुम लोगों का यार कुछ अता पता ही नहीं है अलगी दुनिया में गुम हुए हो यह समझ आ रहा है डाइग्राम डाइग्राम समझ में आ रहा है आप लोगों को बढ़िया अच्छे के रहे हैं बोला आ रहा है ठीक है तो यह हमने पढ़ा था और इसी को मैं अब थोड़ा सा मोडिफाय करके यहां पर अच्छे रूप में बना रहा हूं आप इसको देख सकते हो एक डाइग्राम से आपको सब देखो है आप आप अपर आप कि लिए रोजाएंगी तो आप कि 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 देखो कि आपको पता है कि यह पर उसकी नियता है इसमें तो आपको दिमाख ही ने लगाना मान लेते हैं मैं इसकी एक अक्स बना देता हूँ य एक अक्स और य एक्स बना देता हूँ य आपके पास बन गए अब आप पुछोगे एक क्या बिमारी है य आपके पास एक्स अक्स होगे यह आपके पास y अक्ष हो गया y अक्ष हो गया ठीक है यह इसकी नियता है यह इसकी नाभी है नाभी f 1,0 अब क्योंकि यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो जब हम इसको ड्रॉ कर रहे थे तो आपने देखा कि इस बिल्दू पर इस कर्व के यह जो कर्व बनी है वक्र जो बनी है इस वक्र पर इस तीथ कोई बिंदू की focus यानि कि नाभी और नियता से दूरी समान होने चाहिए तो इस पर जो बिंदू होगा उसकी इससे यहाँ पर भी हो सकता है यहाँ पर भी हो सकता है उसकी इससे और उसकी इस नियता से दूरी जो है वो बराबर होगी हो सकता आपको बराबर दिखेगी नहीं पर बराबर माननी आप कि यह बराबर है अब आप यूं समझो कि यह एक्स अक्स था आपके पास यह बराबर अब चीजों को तसलिश से समझना यहां से यहां से यहां तक की दूरी कितनी है एक ठीक है वेरेगूर अगर मैं नियता की बात करूँ तो यह आपके पास कितना आ जाएगा क्योंकि यहां से आ तक एक है तो यह हो जाएगा माइनस एक कॉमा जीरू यह भी के लिए ठीक है तो कोई एक बिंदू है दिख रहा है पॉइंट इस बिंदू के निर्देशां के जो है वो क्या-क्या है इस बिंदू के निर्देशां क्या हो सकता है कोई भी हो सकता है इस बिंदू को हम बोलते हैं शीर्ष इसको इंग्लिश में बोलते हैं तो मेरा क्वेश्चन जो है आप लोगों से वो है इस एक निर्देशांग क्या-क्या हो सकते हैं कोई भी बच्चा बता सकता है कि यस बेरी गुड़ शिवम कुश्वाह बिल्कूल परफेक्ट जवाब दिया है आपने वेरी गुड़ मेरा क्वेश्चन है कि इसके निर्देशांग क्या-क्या हो सकते कोई भी बता सकता है बच्चा कोई भी बच्चा बता सकता है वेरी गुड़ बहुत बढ़िया नीरज मौर्रे परफेक्ट बताया है सत्या कुमारी ने परफेक्ट बताया है अगर आप दिमाग लगाव नहीं ज्यादा इसी में लिखावा अंसर है अगर आप ध्यान से देखो भाई इसके ओपर कोई भी बिंदू होगा एक्स1, एक्स2, एक्स3, एक्स4, एकी बराबर है किसके एएफ की अईसा होता है अब seven निकाल सकता हूं दूरी सूतर से AP निकालना है अब AP निकालों कैसे यह तो मामला फ़स गया क्योंकि मैं कह रहा हूँ कि यहां से यहां तक कितना है A है तो मैं इसको ऐसा लिख देता हूँ कि यहां से यहां से यहां तक कितना है X और यहां से यहां से यहां तक कितना है A यह कितना है तो यह पूरा कितना हो गया x plus a ओ बोलो भईया समझ में आया क्या यह कितना बन जाएगा x plus a और af दूरी सूत्र से निकाल लो root x2 minus x1 x minus a whole square plus y minus 0 whole square इसको हल कर लो दोन तरफ बर्ग करने पर यह बन जाएगा एक्स प्लस ए जो बच्चे कह रहे थे ना कि सर हमारी क्लास की बड़ी-बड़ी क्लासे लो वह बच्चे गाया प्याज य-0 का होल स्कायर तो इसको अपन्य स्कायर कर सकते हैं इसको आप लेख सकते हो एसको फिलसड़ क्ले पीलसड een थो स्क्वाइब जो पद कट रहा है उसको काट दो A square से A square कट जाएगा X square से X square कट जाएगा और कुछ कट रहा है क्या Y square बच गया तो Y square बराबर यह माइनस का दो इधर दिल लाएगा तो यह 2AX प्लस 2AX तो Y square बराबर 4AX और यह इसका समी करण है Y square बराबर 4AX जो है वो इसका समी करण है समी करण Y square बराबर 4AX कब जब इसका मुह जो है वो X अक्ष के तरफ खुला हुआ हो तब समी करण यह बनेगा बात समझाई वापस बता देता हूँ ध्यान से सुनिएगा बड़े ही प्यार से समझा रहा हूँ द्यान से सुनियंगा मि यहां से यहां तक की जो दूरी है वो X और ह्यां से यह तक वैसे भी फार टो इस पिडूरी बराबर है और मुझे कहा करना है मुझे तो समी करने का अब यह जो है वो परवले का समी करने यह क्या है परहबले कि यहां लिखतो क्या परवले का समी परवले का समी यह चीज़ है भी कि समधाया गया परवलय का समीकरण है अगर यह परवलय का समीकरण है तो ऐसे चार केस्ट आपके पास बनेंगे nost को हर केस में हर केस्ट में no है यह जो है यह अपर पास अक्ष है और इसकी नियता कि अगर मैं बात करूं और तो ऐसा कर लो अ यह इसकी नियता है, ऐसे यह इसकी नियता है, यह इसकी नियता होगे, और यह इसकी नियता होगे, इसमें ध्यान रखना, यह जो है, यह इसकी नियता है, यह इसका शिर्ष है, और शिर्ष के नियता है, आप लिख दो, 00, जुरू यह इसकी नाभी हो गई फोकस पता लगिया बिंदु आ गया जो की परवले पर इस्तित को एक बिंदु यह क्या है यह क्या है परवले पर इसके बिंदु कि अग्या है कि लिए रहे हैं समझ आ रहा है बहुत बढ़िया तो यह चार केस आप यहां देख सकते हो चारों के अंदर में आपके कुछ बता रहा था जो की नाभी है यहां पर है एक कॉमा जीरू यहां पर आपके पास है माइनस एक कॉमा जीरू यह आपकी एयस है अगर यह एक कॉमा जीरू है तो यहां पर हो जाएगा माइनस एक कॉमा जीरू ठीक है यह की नियता है यह क्या है नियता यहां पर यह इसकी नियता है यह तो आक्स है अब इसके निर्देशांग अगर माइनस एक ओमा जीरो है तो इसके निर्देशांग एक ओमा जीरो इसके निर्देशांग आप यहां देख सकते हो क्योंकि यह यह अक्स पर है तो मैं ईसको लिखूँ गाझा जीरो माइनसे इसको मैं लिख सकता हूं 0, minus F जो है वो इतना आ जाएगा तो यह आपके पास आ जाएगा 0, A यह आप देख सकते हो हमने यहाँ पर कुछ समीकर्ण लिखी अब आपको करना क्या है वो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर आपको द्यान से देखना है अगर इसका मूँ एक्स की तरह खुला हुआ है तो इसको हम बोलेंगे एक्स अक्ष के सम्मित और इसकी समीकर्ण बनेगी Y स्कुएर बरावर 4 A X अगर इसका मूँ एक्स के विपरीद दिशा में खुला हुआ है यह जो है आप देख सकते हूं माइनस एक्स है ना यह माइनस एक्स है ज्यान लखना और यहाँ पर यह भी माइनस एक्स है अगर मैं इसमें बात करूँ तो इसकी बंदाएगी Y स्कुयर बरावर माइनस एक्स आपको ध्यान देना है माइनस स्यंद पर और आपको द्यान देना है कि मइनस स्यंद कर कि इसकी बंदाएगी समीकरण x square equal to 4 ay x square equal to 4 ay और इसका बन जाएगा x square equal to minus 4 ay और यह सब क्या है परवलेटी समीकरण चार समीकरण है त्वेल्थ क्लास का most important topic है यह त्वेल्थ क्लास का most important topic है अगर आप लोग इसको जहां से देख पा रहे हो तो तो तीन diagram मैंने यहां पर बनाए है एक diagram यह यानि परवले का निर्मान कैसे होता है वह आप इससे सीख सकते हो फिर एक basic परवले है जिसके अंदर यह यह परवले परिस्तिक कोई बिंदू है यह आपके पास x दूरी है यह आपके पास dhp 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 dh बढ़िया बहुत बढ़िया अब इदर ध्यान दे लो पढ़ने पर बता रहे हैं मारेंगे बहुत बुरा पढ़ो इदर ध्यान दे कि देखो खुशी जी आप सो गए क्या नहीं कि तुम्हारे जूत लगाने आएंगे भी कि फोड़ेंगे तुम्हारे में गौंसे पढ़ लो इदर ध्यान दे लो बै तो यह आपके पास मेजर जो समय करने वह यह बनेगी और इसमें आप देख सकते हो इसमें जो अगर मैं ना ना भी एफ जो कि है एक कॉमा जिरो इस केस में ना भी कितना है माइनस एक कॉमा जिरो इस केस में ना भी जिरो कॉमा एक और इस केस में ना भी जिरो कॉमा माइनस एक काहे द्यान लगा रहे हो तुम आप लोग इन पर द्यान दोगे तो यही समझ में आएगा फिर आपको इसका द्यान लखना साहिका ना हो इसमें भी इसका द्यान लखना हो आप देखनों जिर से किदोड़ खुलिह मंग गरमच और अधर दाएगा उधर खाय काए उदर से फाये गजय तो माइनस में आजाएँगा उपर से दाएगा तो प्लस में इदर माइनस में इदर प्लस इत्मापको यह सब अग जब X की और Y की घात 2 हो तो उस केश में बरएज बनता है जब X और Y की घात एक और दो हो आप देख सकते हूं यहां पर X की घातं LIVE की घात्व है अच्छी घात दो इस्में वेशा परवले ही बनी गाइगा एस के लिया क्लियर है कि जब सर में न्यू सुझेंट शागत बाबु तुमारा हमारे कलास में आप इस बाबु का साकत करो भाई जिए बाबु आया है हमारे कमें आज कि आब अधर को सागत है तुमारा हमारी क्लास में कि येस के लिए एक ये सभी बच्चो को कि अब किलियर हो गया सभी बच्चों को कि वेरी गुड बहुत ही बढ़िया चकाचक होगे एकदम चकाचक ना दोगे तयार एकदम एक्स में बोल रहा हूँ एक्स की गाते और वाई की गात दो तो आप हमेशे समझ लेना किसी समीक्रणों को देखो यह समीक्रण होते हैं इन समीक्रणों को मानक समीक्रण बोलते हैं यह समीक्रण है यह गंदी से समीक्रण है यह समीक्रण के लाते है यह लिखना परवले का समीक्रण यह मानक समीक्रण है तो मैं जो बता रहा था आपको वह क्या चीज है मैं जो आपको बता रहा था वो यह कि इन समीकरणों को थोड़ा सा ध्यान से देखना हाना चार जो बेसिक समीकरण थी वो आप डाइग्राम से याद कर लेना मज़ा जाएगा ठीक है हाड वाड कुछ नहीं होता कोई चीज समझ में नहीं आती तभी आपको हाड लगे अदर्वरवाज आपको हाड्ने लगेगी सिंपल सी तियोरी Extra कोई च稿ज हाड कब लगती है जब समझ में नहीं आती बहुत बढ़िया साब बहुत ही बढ़िया बहतरीन मज़ा आगया तुम लोगोंने दिल जेतले हैं मिराज एक ही दिल है कितनी बार जेतो गए तो परवले का प्रमानिक समीकरण वो जो मैंने आपको बता दिया अब आता है नाभी लंब जिसको नाभी लंब ना भी लंब तो एक काम करते हैं पहले एक परवले बनाते हैं पहले एक परवले बनाते हैं ऐसा मजाक मजाक में सही बन गया यह फिर ऐसे एक अक्स बनाते हैं और एक बनाते हैं इसकी नियता ठीक है? इसको कलर दे देते हैं दूसरा ये काम करते हैं इसको देदे हें हरा दिर सफेद है कि आपको त्यान रहेगा कि सफेद कलर जो है वो शांति का प्रतीक है और सफेद कलर जो है वो अक्ष को दर्शारा है क्यों वह लोग सही कह रहा हूं न अब आप समझो अब काम सारा समझने का है यह होता है कि फोकस जिसको हम ना भी बोलते हैं एक और यह इसका शीर्ष है और यह आपके पास माइनस एक और इस पर कोई भी फलतु का एक बिंदू हुआ कि उसकी दूरी और यह दूरी बराबर होगी यह सला बताते बताते ऐसा लगता है कि बच्चे परिशान हो जाते हो में विचारे सुनते सुनते ही अगर हम ध्यान से देखें अगर हम ध्यान से देखें और एक्स बराबर ए ले क्योंकि इसकी समीकरण की अगर मैं बात करूं तो इसकी समीकर तोर आपको द्यान दखनी है क्योंकि इसको अठा दिखने इसका कोई रोल नहीं आए गर यह यह ठेहरा नाभी लम तो इस अक्ष के उपर इस अक्ष के उपर नाभी से अगर कोई लंब गुजरता है इस अक्ष के उपर नाभी से अगर कोई लंब गुजरता है यह 90 डिगरी बना रहा है ना इसे भी अक्ष के नाभी से गुजरने वाला लंब और यह बिन्दू तो आपके पास A है यह बिन्दू A है और यह बिन्दू B है क्लियर तो नाभी लंब क्या हुआ A B इसके लंबाई गयात करने का सिंपल सा सूतर है क्योंकि मुझे पता है कि मैं यहां से यहां तक A X ले सकता हूं यह आपके पास X दूरी पर ही है कहीं पर भी होगा तो यहां पर अगर X बराबर A रख देता हूं तो क्या बनेगा तो जो समीकरण है हमारा Y स्कोयर बराबर 4 A गुना A तो Y स्कोयर बराबर चार ः चार A स्कोयर और Y का माल जो है वह आ जाएगा प्लस माइनस अंडर रूर अचार A जाए तो Y बराबर प्लस minus 4 को लिख सकते हैं 2 और इसको लिख सकते हैं तो यह जो मान आपको दिख रहा है यह है नाभी लंब, दो A, यहां से यहां तक यहां से A से B तक जो है वो आपके पास आ जाएगा, A B जो है वो आपके पास आ जाएगा नाभी लंब तो नाभी लंब की लंबाई हम इसको बोल सकते हैं यह आपके पास आगया किलियर हो गया पॉइंट काहे सलाम कर रहे हो भाई हमको बताओ बड़ा क्लास नहीं लेते हैं तो कहते हैं बड़ा क्लास नहीं लेते हैं बड़ा क्लास ले लेते हैं तो कहते हैं कि बड़ा क्लास ले लेते हैं आभे चाहते क्या हो एक बार कर लो ना एक बार बता दो कि सर आम यह चाहते हैं तो हम उसी एसाब से ले लेंगे बड़ीकलाश लो तो दिक्कत नहीं लेओ तो दिक्कत गजब ही हो यार तुम लोग सच में यार तुम लोगों को सलाम मेरे को तो क्या सलाम करो इन्हीं को सलाम करो यो यह लोग दूसरी ख्लास में आकर इसको जाहो ते भी लिखले ना ये भी लंबा ये न आपका क्या नाम है मेरा नाम है अब्दुल जैकब कादरी यार कैसी बाते करता है टाइटल में लिखा होता है ना इम फिर भी पूछ रहा है टाइटल में लिखा है न आप देखना कभी लेंदी क्लास होते जो आप लोग आज बैठे हो ना आप लोग कभी 12 बच्चे होते हैं तो नाम पंडित जैकब कादरी इनायत यह है नाम है उसमें लिखा हो आए नीचे टाइटल में आप देख ले तो यह बच्चे क्या करते क्लास में आते हैं लाइव क्लास में वह क्लास होती है ना छे गंटे की बच्चों पढ़ रहे होते हैं तो यह जो टाबर अभी चुट चुट चुटे से टाबर यह आते क्लास के अंदर और फिर देखो आप कुछिए कि में लयां यान ओड़ीं वहर झीज्टी कि द दे गंटे में गतम क्यों का इसे उनतली वाहिता ना हम पर का इसली आई पारेशान हो गें कि कूछ करो अंदर जा इसने पानी बर्षे से पहले आकर आठे जा आपस लास में समस्खवना जाएका देखो इसका नाम है दीपक लड़का है और यह कहा रहा काना बनाना है का है आप बहुरिया मारे कि तुम्हें मैं आपको बढ़ा हूँ यह तोपिक में आपको मजाग मजाग में दो बढ़ाएं यह दोनों 12 क्लास के सबसे इम्पॉर्टेंट टोपिक् है एप्लिकेशन ऑफ डेरिवेटिव चैनल अमब रहना है यह दौनों मिक्स होंके खुचना बनता है asks सरकल औरया बोला ययानि कर भरत और परवलय यह दौन मिलकर खुचन मनेगा एक टॉपिक और पढ़ लो फिर एक टॉपिक और विविद्प्रश्णावली कि एक साथ ही वीडियो बना दूँगा ठीक है इतना तो कर सकते हो एक टॉपिक और पढ़ लो एक टॉपिक मतलब इसके थोड़े बहुत दो तीन कोशन को देख दुखा लो पर आम जंजट खतम हो इसका भी और फिर उसके बाद उपढ़ ले ना अराम से छोटा से टॉपिक है फटा फट कंप्लेट कर पढ़ा देते हैं आप लोग भी परिशान नहीं हो मैं भी परिशान नहीं ह। मुझे आप लोगों को एक टॉपिक पढ़ाना है वो टॉपिक है लिमिट्स अंड डेरिवेटिव बहुत मज़दा टॉपिक है और आप लोग पढ़ना ही नहीं चाहते हो अब ये तो फिल्वी वाली बात हो गई और ये देख सकता आप परवले नाभी से जाने वाली परवले के अक्स के लंभवत रेकाखंड जिसके अंतिया बिंदू परवले पर हो परवले की नाभी लंग जीवा कहते हैं परिवाशा बहुत कम देखने को मिलती है मेरे ख्याल से आज तक मैंने तो नहीं देखी वह फिर वह आगर आजए तो तुम्हारी किस्मत है पिर इसके बाद इसके बाद आता है आजाओ फिर कोस्चन पर आता है चलो यदि परवले का समीक्रण इतना है तो ना भी के अग्स है अ हुए मानक समीक्रण कि अगर हम बात करें तो यह बोलने बड़ा मज़ा आता है मानक समीक्रण पूरा नहीं लिखेंगे जोर आता है कि कि वाइश कौयर इसमें डिलतियों क्या यह यह उपश्यू ना कर लो तुलना करने पर, अच्छा इससे दो चीज निकाल सकते हो आपको पताए, समीकरण ये है, तो इससे ना भी आ जाईगी आपकी, और इसमें क्या क्या निकालने है, नियता का समीकरण, ना भी लंब, जीवा की लंबाई, तो तुलना करने पर, तो चार ए बराबर आठ ए बराबर आठ बटा चार बराबर दो बार एक आमान कितना आगया दो एक आमान आगया तो नाभी के निर्देशांग क्या हो गए नाभी के निर्देशांग को जाएंगे एफ कितना है दो कॉमा जीरू कि बाद में इसका डाइग्राम में बना ले ना ताकि चीज़े आपको थोड़ा सा और ईजी लगेगा न और फिर उसके बाद पूचा है नियता का समीकरन तो एक बराबर माइनस तो अगर आप द्यान से देखो तो एक बराबर कितना आ जाएगा अधिको नियता क्या होती है अगर आप इसका डाइग्राम बनाओगे यह पर बना लेका ऐसा हुआ हो एक वाइस का बराबर आठए एक्स आठ एक्स है और एक्स जो है इसका मुझ खुलला है ऑै यह जो कह सकते हैं Itu कैस का दो डायरां है वो कुछ इस प्रकार का बनेगा और यहां पर यहान आजाएगा आपके पास कितना है दो जीरू इस तो यह कितना ओजाएगा समझ आया गई वाला येस अरे भाई समझ आया क्या है हलो कि समझ आ गया क्या भाई लोग समझ आ गया है है कि आ गया क्या कुछ किया ही नहीं मैंने देखो चुलना करिए इस समीकरण से तो ए का मान आ गया और जो है आपके पास यहां पर होता है इस वाले समीकरण में इसको एफ लिखते ना पन यह आ गया इसने फिर और क्या पूछा है इसने पूछा है अक्स तो आप लिख दो कि तो यहां पर देखो यहां पर अपन लिख लेते हैं नाभी कि इतनी आई है कि एप इसको ऐसा लिख लो नाभी एप दो वामाजी लो ठीक है फिर अक्ष अगर अक्ष की बात करें तो एक्स अक्ष के सम्मित प्रीशने पूछा है नियता का समीकरण फिर पूछा है नियता का समीकरण कितना होता एक्स बराबर इदर दो है तो दर माइस दो जाएगा फिर इसने क्या बूछा है नाभी लम्ब जिवा की लंबाई नाभिलंब जीवा की लंबाई अब जैसा कि आपको पता है फॉर्मॉले के साफ से कितनी थी आपके पास टुए कितनी थी टुए होती कितनी है दुए एक कमान कितना आया दो तो कितनी हो गई चार यह चार चीज़े इस क्वेश्चन में आपसे पूछी थी जो चार चीज़े आपने बता दी खता हुआ को वह एक किया रहा है एक तो बिल्कुल खता ही जहरिला दूए किया रहा क्वेश्चन क्या है इधर देख भाई क्लियर हो गया अगला क्वेश्चन की बात करें अगला कॉस्तान यह रहा नाभी देदी नियता देदी परवले का समीकरन क्याद कीजिए नाभी कितनी है दनात्मक है दनात्मक है इसका मतलब डाइग्राम कैसा बनेगा एसा बनेगा डाइग्राम कैसा बनेगा यह दनात्मक क्या होती है यहाँ पर होती है कि आइसी कि दो कॉमा जिए एक्स बराबर माइनस दो यहां पर होता और इसकी समीक्राइब कैसे यह देखके बताओ वाई स्क्वाइर बराबर चार एक्स तो यहां से एक्स एक आमान रखतो कितना जाएगा वाई स्क्वाइर बराबर चार एक आमान आगया दो एक्स तो वाई स्क्वाइर बराबर आठेक्स पुराना वाला कॉश्ण यह है क्लियर अरे भाई यह इतने सारे मैसेज मत लिखो एक आदमी कोई मतलब तसल्ली से कुछ पूछना है तो लिखो फालतू बिना काम इतने सारे मैसेज करने से क्या मिलेगा यह कुछ सैंस नहीं निकलेगा ना क्लियर हो गया यह वाला कॉश्ण आओ कि यह क्लियर हुगे क्या अ कि 설ाश वजच ए हां वी अ फाला के जाट की रूघ करें ना यह कि यह क्लिए बिलकुल एक क्लास 12 के सभी चैप्टर का वन्सोट बना दीजे, हाँ इधर आओ तुम्हारा बनाते हैं वन्सोट हम जो मेजर चैप्टर है उनका वन्सोट बना दिया है, एक बड़ देख लेना छेड़ना ने इसको गयाप हो जायगा बनना अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो अगर आप एक मिनट शीर्स देदी है इसने जीरो जीरो और ना भी देदी इसने जीरो कॉमा दो जीरो मतलब एक्स जीरो किस पर होता य एक्स पर तो वो समीकरण कैसी होगी ऐसी नाभी दनात्मक है तो यह ऐसा बनेगा नाभी दनात्मक है तो यह ऐसा बनेगा आप देख सकते हैं इसकी नाभी कितनी है यह नियता नहीं है यह इसकी नियता है और यह इसके शीर्ष है दूसरे वाले यह क्या है इसके शीर्ष है कितने हैं जीरो जीरो और ये इस किन्नी यता है, डाइग्राम से याद कर लो, चीजों को जल्दी याद हुदेगी, फिर इतने हैं, ना भी इतनी है, परवले का समीकरण ग्याद कीजिए, इसका समीकरण कितना है, मूँ उपर की तरफ खुला हुआ है, तो आप क्या बोलोगे, एक स्क्वाइर बराबर चार एवाई, एक कमान कितना है, आप कहोगे सर एक कमान, एक कमान तो दो है आपर, यह बन जाएगा, एक स्क्वाइर बराबर आठ वाई, आप देखो, एक्स की गात दो है, वाई की गात एक है, किलियर होगे सभी को, वेरी गुड बहुत बढ़िया चलो अगला गोसन कर लेते हैं फटापड मजाक मजाक में वेखो उस परवले का समीकरण ग्यात कीजिए जो वाई अक्ष के पारित सं मित हो अगर हम देखें तो के सम में दो समिकरण होते हैं एक समिकरण होता आपके पास डायग्राम से यलिन से डियाग्राम से देख लो अब ऐसा होता है और एक ऐसा होता है यह दोたों य sencill के समिकरण है तो यह और मलता है अब यह तो पता नहीं कि कौन सी वाली समीकरण बनेगी इस बिंदू से ओकर गुजरता है अब इस बात को द्यान से देखना इसको थोड़ा सा समझो आप मज़ेदार चीज है मज़ा आएगा बिलकुल मज़ा आएगा मान लिजिए इसने कहा ऐसा अब यह मत पूछना ऐसा क्यूं बना दिया अरे भाई यह दनात्मक है यह रिनात्मक है और चोटे से तुरतांस में होते हैं एक्स दनात्मक और य रिनात्मक यह यहां से होके घुजर रहा है इसकी समीकरण क्या बनती ही, तो y square बराबर x square बराबर minus 4 ay, यह इसकी major समीकरण है, अब क्योंकि यह परवले जो है, यह परवले जो है, इस बिंदू से ओकर गुजरता है, इसका मतलब है, इसकी जो समीकरण है, वो इन बिंदू को, यह बिंदू जो है, वो इसकी समीकरण को संतुष्ट करते होगे, अगर यह परवले इन बिंदू से ओकर गुजरता है, तो इसका मतलब है, अगर यह बिंदू इन बिंदू से ओकर गुजरता है, तो इसका मतलब यह हुआ कि भाई इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ कि भाई ये विंदू इस समीकरण को संतुष्ट करेगा तो x की जगे 2 रख दीजे इसका square कर दीजे y का मान कितना आ जाएगा y y y y y y y y y का मान आ जाएगा मैनस 3 तो 4 प्लस 12 a a का मान 4 बटा 12 एक बटा 3 एक बटा 3 एक बटा 3 तो जब आपको यह पता लग गया कि a का मान एक बटा 3 है और आपको यह भी पता लग गया कि समीकरण इसकी बनेगी तो यहां लिख दीजे x square बराबर माइनस 4 a का मान है एक बटा 3 x square माइनस 4 a y तो यह आ जाएगा x square बराबर माइनस 4 बटा 3 y यह आ जाएगा ठगे क्या ओ भई लोग ठगे चीकू तेंको कोई बुला रहा है कि मैं go chicken में गोलाब जामन गुला रहा है तुझे इस तीन के बेजर दो के तो और भी बन जाएंगा बट अगर आप इसहीं में चोड़ दो के तो रिखें स़रा झाए ए कि को हुलाब जा मन गुला यह आप मैं से कितने बच्चे ऐसे जो शुरुआत से अभी तक रुके हुए झाल से कितने दो कितने से अभी तक रुके हुए झाल सा भाल को शुरुआतabytes जो शुरुआत काम साल जो शुरुआता झाल झाल यह बात कनफर्म हो चुकी है कि इस देश के अंदर जो है लड़के भी पढ़ते हैं लेकिन लड़कियां ज्यादा डेडिकेटेड हो के पढ़ती है मुझे ऐसा लगता है आर जे क्या नाम है विशाल कुमार सत्यकुमारी दीपक फैजान और लड़के तो पढ़ते ही हैं लेकिन लड़कियां ज्याद डेडिकेटेड हो के पढ़ती है क्योंकि उनको पता है कि उन्हें अपने संगर्ष क्योंकि वैसे लड़कियां सारी राजकुमारी होती है उन्हें अपना संगर्ष जो है उनकी लड़ाई जो है वह पूरे समाद से ओटी है इस पेशली आप जिस एरिया में रहते हो खुशी है जी क्योंना अच्छा अनुट चोहान है कशिश चंचल मैतन हिंदी चंचल अहिर्वार मैतने दिद्ध स्टार आकाश कुप्ता मोहित बेनिवाल मतलब यह कंफर्म हो चुका है यह लोग अपने लड़ाई शुरू से लड़ती जब से पैदा होती तब से लड़ना स्टार्ट करती है और यह लोग आप देखो डेडिकेटेड आप मैक्जिमा आप चेक कर सकते होगे अधिकतर जो है वो गल्स ही है यह तो कंफर्म हो चुका है कि लोग पढ़ने में पहुत दो है ना विकास नहीं सुना तुमारा नाम सालब प्रनंशियसन कर रहे हैं को विकास नाम तो सुनाओं का नहीं सुना है तुमारा नाम नहीं सुनेंगे तो इनकी रेस्पेक्ट किया अगर आप लोग जो आते हो यहां पर प्यार मुवबत की बाते करने यह जो हमने यहां पर क्या बोलते हैं उसको शादिस हमारों इस तल खोल रखा है जो आप लोग आते हो बात चीट करते हो सोचा करो लोगों के लिए किसी किसी की भावनाओं के साथ मत खेला करो पढ़ा करो दूसरों को भी पढ़ने दो खुद भी पढ़ो आज नहीं तो खल कुछ जरूर सीखोगे सर आप कहां से हैं हम अभी हाल-फिलाल तो घर से हैं तुम बताओ तुम कहां से हो तुम भी घर से होंगे पॉर्ष्ण देख लो दो ती नहीं करा रहा हूं बस जादा नहीं करांगा किकि अपनी बात तो इती प्रॉमिस हाला कि इस चेप्टर में वैसा कुछ है नहीं यह तो पागल बनाने वाली बात है इसमें मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं 11.2 लिख रहा है नहीं तो मैं कुछ समीकरने लिख देता हूं आपके लिए कि 11.2 में बेसिकली जो समीकरन आपके काम में आएगी वह है y2 बराबर 4 x और आएगी y2 बराबर माइनस 4 x एक्स स्क्वाइर बराबर चार एवाई एक्स स्क्वाइर बराबर माइनस चार एवाई यह चार समी करना आपको यहाँ पर यूज में आएंगी इसलिए थोड़ा सा द्यान से देखना ऑफ लोग-एवाई के लास खतम करीए तो खतब नहीं करी तक प्रवले का अक्ष नियतक समी कम रिलंग जिवा की लंबाई ग्याद कीजिए तो चीन चीज़े याद करनी है नाभी के निद्रशांग एक परवले का अक्ष दो नियता का समीकरण तीन और नाभी लंग जीवा की लंबाई चार यह चार चीज़े याद करनी है तो पहला प्वेशन यह रहा अगर हम इस क्वेशन की तुलना करे इस क्वेशन से तुलना करो इसकी इस क्वेशन से तुलना करोगे तो यहाँ से आप देख सकते हो 12 4A बराबर 12 एका माना गया 3 12 बटा 4 एक आमान आ गया कि तीन तो नाभी लग तीन गॉमा जीरो नाभी क्या हो गई तीन गॉमा जीरो और इसके क्योंकि इसका समीकरण है वाइस्वारी बारावर चार है एक से अगर मैं इसके ग्राफ की बात करूं तो मैं बना देता हूं इसके अग्राफ कुछ ऐसा बनेगा ना भी इतनी आगी अक्ष कि खुला मुग किसकी तरफ है एक्स की तरफ तो यहां लिख दो एक्सक्ष के सम्मित ठीक है फिर उसके बाद इसने पूछा था आपसे नाभी लंभ और एक पूछा था नियता का सम्मिकरण तो यहां लिख लो नियता का सम्मिकरण X बदाबर इधर कितना है तीन तो यह माईनस तीन हो जाएगा और चोथा जो है वो है नाभी लंभ जीवा की नमभाई और यह आपके पास होगा कितना होता है दो ए होता है ना ना बिलंब जीवा की लंबाई दो ए होता है तो आप कह सकते हो दो ए का मान कितना है तीन तो यह आ जाएगा च्छाएक आजए यह हो गया question खतम अब यह question में रहो कराना पड़ रहा है बता है माइनस तीन थोड़ी आएगा सत्या कुमारी बिनित कुमार माइनस तीन कैसे आएगा अगले क्वेशन की तरफ चलते हैं अब यह देख लो मैं सिरिफ इनका हिंट दे दे देता हूं आपको आप लोग ट्राय कर सकते हो क्वेशन एक जैसा ही अगर मैं इसकी बात करूं तो यह बन रहा है एकस स्क्वाइर एकवल टू फोर एवाई जैसा है तुलना करो तो आप देख सकते हो यहां पर कि अगर मैं इसकी तुलना करूंगा तो फोर ए बराबर छे ए बराबर छे बटा चार दो तीया छे दो दुनी चार ए बराबर तीन बटा दुआ जाएगा इसकी अगर मैं बात करूं एकस स्क्वाइर बराबर फोर ए वाई है तो आप कह सकते हो किसका जो समीकरण बनेगा वह समीकरण जो है वाई एकस की तरफ होगा यहनि किसका जो डाइगराम है वह कुछ इस प्रकार का होगा और नाभी लब जो है वह आपको मिलेगा जीरो कॉमा तीन दो तो इसकी जो नाभी है वह बनेगी जीरो कॉमा तीन बटा दो अक्ष जो है अक्ष अक्ष जो है वह है वाई अक्ष के सम्मित है अगर हम पूछे नियता का समीकरण तो नियता जो है वह कितनी है यहां से यह कितना है तीन बटा दो तो यह जाएगी माइनस के तीन बटा दो किस पर वाई पर तो वाई बराबर माइनस का तीन बटा दो और चौता है नाविलं बजीवा की लंबाई यह है डो ए एक आमान कितना है? तीन बटा दू तो गुना टीन बटा दू कितना आजाएगा? टीन आजाएगा तीन इकाई खटम आप देख सकते हो कॉष्षन-क कुछ ऐसा है नहीं जो आपको बताया जाए ऐसा कोई भी पार्ट नहीं है जो आपको समझ में नहीं आया होगा क्योंकि वह रिलेटेड है एक ही टाइप के कॉश्चन से क्लियर क्लियर है क्लियर है क्लियर है क्लियर रेवा लेटस रेक्टम क्या हुआ भाई काहे परिशान हो रहे हो नाभी लंब जीवा की लंबाई चार ए होता है हमने क्या निकाला था नाभी लंब एक मिनट रुखो एक मिनट रुखो तो ये क्या है फिर हाँ नो तो बच गए ओ भाई बताओ तो फिर ये वाली चीज क्या है वो नाभी लंब होगा मेरे क्याल से हाँ वो एक्चुली यहां पर अगर हम बात करें तो वो एबी की लेंद बता रहा है जो कि आपके पास आ रही है यहां पर एक मिनट रुखो देखो कि कि वाई स्पायर बराबर चार एक्स कि बढ़िया वो वाई का मान निकला है हाँ वो वाई का मान है एक्चुली नाभी लंब जीवा की लंबाई यह वो वाई का मान है एक मिनट रुको नाभी लंब जीवा की जो लंबाई है इसको यहां पर लिख लेते हैं इसी के साथ लिख देता हूं इसको थोड़ा सा ठीक कर लेना चार ए है तो इस वाले में यह चार ए हाएगा चार ए यहां पर यह सब चेंज करना पड़ेगा एक का मान कितना है तीन तो यह बन जाएगा बारा एक आई और इसमें यह भी चार ए है आएगा चार ए तो यह बन जाएगा दो बार और दो ती आ जाएगा च्छें अब ठीक है अब ठीक है क्या कि यह अब ठीक है क्या कि एक कुछरा सर्थ आयू सिंग यह कहरा सर्थ ठक गया अब कि वेरी गुड़ भाई बहुत बढ़िया कि अब ठीक है इसको आप चाहूं तो इसमें थोड़ असा चेंज कर सकते हो यहां पर इसको लिख लो कहां गया हो यहां पर आप देखो कि तो वह एक्स कितना था आपके पास यहां से यहां कि इसको जहां से देखो यह ना भी लंब की लंबाई है ना भी लंब की लंबाई है इसको न ऐसे करो ना भी लंब की लंबाई की बात कर रहा हूं तो दो ए है ना भी लंब जीवा की लंबाई की बात कर रहा हूं तो कि यह चार यह उपपर वाली दो और नीचे वाली दो यह दोनों मिला के चार बन जाएगी है कि न्यू बैचेस कब से स्टार्ट कर रहे हूं कि न्यू मैचेस जल्दी स्टार्ट करेंगे बता दिया जाएगा भाई आपको के लिए रहे क्या इसमें भी चेंज करो न्भी लंब जीवा की लंबाई जो है वो चार ए है तो यह चार ए कामान कितना है दो यह आठ हा जाएगा आठी काई और तो नहींता कहीं पर और हो तो देख लो भाई चार ए है इसमें भी चार है यह आ गया यह कुश्चन देखो यह वाला वाइस पर बराबर चारे एक्स जी कुश्चन में मिस्तेक है या पर कहीं पर दोनों कुश्चन के अंदर कि इन क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्तेक है कि अजय है यह वाला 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 झाल झाल कि इस क्वेशन में थोड़ी से मिस्टेक एक बड़ देख नहीं है इधर अगर एक स्कॉयर होगा यह वाई होगा और अगर यह स्कॉयर होगा तो यह वाई होगा और यह वाई को अब आप देख सकते हो क्वेशन जो हैं कि आज तो मजाई आ रहा है अच्छा क्या बात कर रहा है अब यह वाले क्वेश्चन देखो मैंने कहा था एक बार फीचे समझ में आ जाएंगी तब आप आराम से कर लोगो अब आप इस क्वेश्चन को देखो निमने लिए प्रश्चन साथ से बारा तक प्रवुले का समीकर बराबर चार एक्स एक इतना है तो वाइस फ्वायर बराबर चार एक जगे चाहर रगए जाएगा अच्छोट चोईस एक्स आगे अब बताओ इसमें मैं क्या करा हूं आप इसको तो करवाना भी अपने आप में बेच जाती है कि दन्यवाद विनीत कुमार कता ही जहर हो रहे हो भाई कि आविनीत क्या हो गया लड़की ने छोड़ वोड़ तो नहीं दिया भाई कि ऐसे बैकी बैकी बाते कर रहा है कि अब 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 बतार्यों क्या बताओं आपको मैं कोई भी गुम्पिर कैसे सब्सक्राइब कि इतनी देदी नियता इतनी डी नाभी किति दे रखी के जीरो और माइनस तीन जीरो और माइनस तीन माइनस किस पर वाई एक्स्वर होगा यह ऐसा होगा ना ऐसा ना भी किती दे रखी कि जीरो और माइनस तीन तो वो यहीं पर हो सकता है इसको मैं क्या लिखू एक स्क्वाइर बराबर माइनस पूर एवाई एक कमान कितना है इतना है लिख दो कि वाई चोटा वाला होगा द्यान रखना अक्ष्पे नहीं होगा कराने लाइक कुश्चन हो तो मज़ा भी आया करना कराने में कि यह कि लिए रहे हैं यहां तक के अच्छाए बताओ कौन-कौन से में डाउट है तो सीदे डाउट वाले तक क्या अरे हम कुछ कह रहे हैं सुन रहे हो क्या कि किसी क्वेस्चन में अगर डाउट है तो पहले डाउट पूछलो डाउट वाले कर लेते हैं कहे टाइम कर आपकर यह क्लास कब अब जोगी जब तुमारा मन होगा अभी चले जाओ थक गए आप लोग या और पढ़ना है थक गए और पढ़ना है जो बच्चे क्लास में रुखे हुए हैं एंड तक इनको एक छोटा सा गिफ्ट तो बनता ही है बनता है ये बनता है तो बोलो बोलो फटाफट जिस तरह कुछ खोए पाया नहीं जा सकता उसी तरह बिना नीन त्याद के महान बना नहीं जा सकता कि बढ़िया भाई चलो कुछ बच्चे कह रहे हैं थोड़ा सा और पढ़ा दो सब्सक्राइब इसका अंसर बताओ दिखो इसका अंसर कौन बताता है जल्दी से इसका अंसर बताओ कॉस्टन का ये इस क्वेश्चन का अंसर बताओ गिफ्ट बनता है बताओ क्या चाहिए गिफ्ट में इस क्वेश्चन में एक चीज और देखो अगर आपको ध्यान हो तो ये जो नाभी है इस क्वेश्चन में एक चीज और नोट करने इस क्वेश्चन को अगर आप ध्यान से देखो तो इसकी नाभी जो है वो जिरो और मा यह एक छोटी सी मिश्टेक है इसको ठीक करना जिरो और माइनस ए है यानि कि एका जो मान है वो तो तीन ही है और अगर मैं इसकी तुलना अब क्यूंकि एका मान तीन है यह इसका अगर मैं डाइग्राम बनाऊंगा इसका डाइग्राम बनाऊंगा डाइग्राम अगरा सब सही परफेक्ट है यह ऐसा माइनस एक फोकस है यहां पर आएगा लेकिन एक ही अगर मैं बात करूं तो ए तो मेरे पास कितना है तीन ही होगा तो ए अगर तीन है अब ज्यान से सुनना ए अगर तीन है और समीकरण आपके पास क्या बनती है माइनस 4AY बात समझे ना मेरी बात को और यहां पर ए का जो मान है वो कितना है तीन इस समीकरण को ध्यान से देखो ए का मान तीन है यहां पर अगर ए का मान तीन है तो X स्कॉयर बराबर माइनस 4 ए का मान तीन आ जाएगा एक स्कॉयर बराबर माइनस 12 आपको देखने को मिलेगा और यह इसका अंसर होगा माइनस का बारा वाय प्लस का नहीं आएगा चोटी सी जोटी सी मिस्टेक थी उसको ठीक कर लेना क्योंकि मैंने माइनस ए को कंसिडर कर लिया था अब मैं आपको यहां आप वह दो ब्च जाते हैं थो और और एक मैं चोटा सा टॉपिक आपको और बडाऊंगा जो की है आपका अति परवले जोग वाला जो है उसके मैं आपको मैं आपको जो जो concept आपको बताएं उनको एक बढ़ ट्राय करना है यह तीन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है फिर एक आइपर बोला आता है तो उसका सिरिफ आप डारेक्ट फर्मूला भी देख सकते हो बड़ी शुनिए यह तीन जो है वह बहुत जादा इंपॉर्टेंट है इसलिए बोल रहा हूं ध्यान से देखना यह स्टार्डिंग के जो तीन मैंने इसलिए आपको टाइम लगा के पढ़ाया ताकि एक एक पार्ट आपको समझें आजाए प्रशन तो आपको ट्राय करने ही है फिर मैं आपको दिर्गबत कराऊंगा दो मिनिट का आपने को ब्रेक देद मत बा honest दा आपको टाइम नहां प्र shortest आपको टो मिनिट को समझें गए जा आपको टिर्गबत करते ही है लगा एक जाभठिट नहां फ़खको यावने आपको टा भी जे एक बासर स्नु एक दल ब्रेक ही है एक भालिम वरकष्म झाल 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 येस रेडियो क्या आब झाल बढ़िया तो सभी लोग तयार हो येनियाना चलो आगे देखो अब जो आपका अगला टॉपिक आता है वो है दीरगुवरत दीरगुवरत में बेसिकली जो में पार्ट है आपका वो द्यान से देखो अगर हम दीरगुवरत की बात करें तो दीरगुवरत देखो क्या होता है एक दिर्गवरत तल के उन बिंदूओं का समुच्च है जिनका तल में दो इस्थिर बिंदूओं से दूरी का योग अचर होता है दो इस्थिर बिंदूओं को दिर्गवरत की नाभियां कहते हैं जैसा कि आप इसमें देख सकते हो इसको मैं बना के बताता हूँ तो आपको फ एक बिंदू यह रहा और यह ना आपने पढ़ा भी होगा आपको याद है जब आपने फिजिक्स के इंदर वो पढ़ाता गया महापर आपने पढ़ा होगा या फिर उसके लावा आपको चांद तारे सुरज जो होता है वो इदर उदर बदलते न ऐसा अपनी अपनी यहां प पढ़ाता हमें लिए यह आपके पास इस रूप में होता है किता डराओना लग रहा यार इस शेटान जैसा लग रहा अब आप यह देखो को माने ते कोई एक बिंदू है यहां पर और को ईक बीडू है ओसे बहुत सारे मिंदू ऐसा जरूरी नहीं मैंने टीन लिए तो इससे दूरी और इसी बिंदू की इससे दूरी यानि कि यह बिंदू मान लेते हैं तो पी की F1 से दूरी प्लस पी की F2 से दूरी क्या लिखा था एक दिर्वर्य तल के उन दो दो बिंदू का समुच्च है जिनका तल में दो इस्तिर बिंदूओं से दूरी का योग अचर होता है अब ऐसे मान लेता है अगर एक बिंदू क्यूं है तो यह जो दूरी है और यह जो दूरी है यह जो दूरी है यह बराबर होगी Q F1 और Q F2 जो है वह आपस में बराबर बराबर पी Q तीसरी चीज फिर मन मार के R ही मानना पड़ेगा तो यह जो है R यह R पार के लड़ाई यह इस बार इसकी जो दूरी है वो बराबर होती है तो आप कहोगे R F1 और R F2 का जो योग है वो बराबर होता है और यह चलता रहता है यह एसा चलता रहता है और भी बहुत सारे होता है जैसे तीन बिंदू दिये थे तो तीन बिंदू ले लिए अपनने ऐसे और चार बिंदू लेलोगे, एक बिंदू और लेलो अगर यहाँ पर आप, फिर एक बिंदू यहाँ लेलो, जहां तुमारी अच्छा हो, वहाँ लेलो इन दौनों बिंदू को हम नाभी के नाम से जानते हैं यह जो दौनों बिंदुएं हैं यह बिंदु और यह बिंदु इसे हम नाभी के नाम से जानते हैं क्लियर ठीक है इन नाभी के बीच में इन दौनों नाभी के बीच में एक बिंदू स्थित होता है जिसको हम केंद्र के नाम से जानते हैं वापत बोलना द्यान से दिखीगा क्या हुआ किसी को कुछ डाउट है क्या कि येस किसी को कुछ डाउट है क्या हलो किसी को कुछ डाउट है आप लोगों में से कोई मानसिक रूप से स्वस्थ विक्ति है आप में से कोई बात ने चलो तो यह एक चीज हुई इसके बाद दूसरी बात करते हैं यह आपके पास एक दिर गवरत है अब दो बिंदू आपके पास यहां पर थे एक बिंदू यह रहा यह आपके पास focus 1 था यह आपके पास focus 2 था जिसको थे नाभी के नाम से फार मैं लांस्त में इसको mark कर दूँँ इस बिंदू के निर्देशांक अगर c,0 है तो यह हो जाएगा minus c,0 और यह जो बिंदू है इसे हम बोलते हैं केंद्र ठीक है फिर इसके बाद और भी चीज़ा आती है जैसे ये एक राइन है ये एक राइन है इन दौनों लाइन को क्योंकि ये बड़ी है इसलिए इसको हम बोलते हैं दिर्ग अक्ष बड़ा है इसलिए ऐसे ही दो अक्ष आपके पास और है एक अक्ष ये रहा और एक अक्ष ये रहा और इन्हें हम जानते हैं लगू अक्ष के नाम से छोटा बड़ा तो नहीं है हां इन्हें हम जानते हैं लगू अक्ष के नाम से के लिए रोगया फिर वो एक बिंदु इंदु जो तो आप बनाई सकते हो कोई बड़ी बात नहीं हो तो यह तो पता ही आपको इस बिंदु के निर्देशान कोते हैं A,0 इस बिंदु के निर्देशान कोते हैं 0,B लगू अक्ष और देरिप्रक्ष दो केस याप पर आपको देखने को मिल सकते हैं कहने का मतलब यहां से यहां तक की जो दूरी आपके पास A और यहां से की जो दूरी आपके पास C है अगर मैं आपसे पूछूँ, पैसे तो नहीं पूछना चीए, बट मैं पूछूँँगा, मैं ऐसा ही हूँ, अगर मैं आपसे पूछूँँ कि इसकी और इसकी दूरी क्या है, तो बता सकते हो क्या, यह पूरी कितनी है, A, A में से अगर C अठा दूँगा, तो यह आ जाएग आप लोग यह दिल्खुस करने वाली बाते हैं बढ़िया इस बिन्दू को नाम दे देते हैं पी और इस बिन्दू को नाम दे देते हैं क्यूं आप समझना चीजों को थोड़ा सा एक एक डाइग्राम मैं आपको प्रॉपर बता रहा हूं कि दिरगक्ष क्या होता है लगवक्ष क्या होता है इनको हम बोलते हैं नाभिया यह आपके पास नाभी अपके पास नाभिव यह बिंदूता आपको पता लग गया एक कॉम जीरो है इधर वाला मािनस टेकाम माजीरो होगा कि मैं उधर वाला ए है तो इधर वाला माइनस कारी है अधर वाला जीरो कॉम भी है माइनस का 0, 0 कामा माइनस का B है हम क्या करते हैं अब हमें 3 सीजे देखने को मिल रही है 1 मिल रहा है, 1 मिल रहा है B और 1 मिल रहा है B, और 1 मिल रहा है C हमें इन 3 के बीच में एक संबंध ग्याद करना है क्या कह रहा है नावी जो है प्लस माइनस सी कॉमा जीव क्लियर है आपको ध्यान से क्या देखना है हम यहाँ पर एक संबंद इस्ताफित करना चाहते है A B मैं C में कम्भन important भी हाई आदित्य पराशार क्या दिक्कत है बोलो आदित्य पराशार दिक्कत बोलो पटापट आदित्य पराशार दिक्कत बोलो येस बोलो फटाफट जल्दी और डाउट डाउट के आगे भी कुछ बोलेगा अब बोलो भे डाउट लिखके गायब हो गए येस इसको डाउट ही नहीं है ना भी किसे कहते हैं अभी आया है कि सुबह से सुबह से चले लास तो आट बज़े से अभी आया है लेट हो गया यह वाला फॉर्मेट है अगर मैं आप से कूछ हूँ कि मुझे एक बात बताओ इसमें एक चीज़ और करते हैं दीरिग अक्ष की लंबाई एक चीज़ और एड़ करना चाहो तो करते हैं यह दिरिग अक्ष है इसकी लंबाई कितनी जाएगी यहां से आता कितना ए यहां से लगो अक्ष की लंबाई यह थोड़ी से द्यान लख लेना अब मैं एक फटा फट जल्दी से चोटा सा डाइग्राम बना दूँ वैसे तो आपको इसमें भी किलियर हो जाएगा तो ABC के बीच में अगर मैं संबंध की बात कर रहा हूं तो आप द्यान से देख सकते हो एकस यक्स 0,B A,0 F1 minus C,0 F2 0,C अगर मैं इस बिंदू को इससे मिला देता हूं पाई तो खुरस अंकल तो मजाक मजाक में बहुत अच्छी चीज दे गए हो अगर मैं इसको इससे मिला देता हूं क्योंकि मुझे पता है कि इनकी दूरी जो है वो तो बराबर ही होनी वैसे भी भाई इनकी दूरी का जो योग होता है यह आपके पास केंदर है न द्यान दखना यह केंदर है आपके पास यह बिंदू पी है यह बिंदू क्यों है ये दू बिंदू भी आ गए तीन चीज़े आपको पता लग गए क्लियर रह गए अरे भाई क्लियर रह गए बढ़िया एक बात और द्यान रखना ये जो दिरगक्स होता है इसको मैं अलग से लिख रहा हूँ इसको द्यान रखना एक आमान बी से बड़ा ही होता है इंपोर्टेंट है ध्यान रखना ठीक है इंपोर्टेंट है ध्यान रखना इसको पी और इसको क्यू ले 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 थे थोड़ा से अब आप देखो दो चीज़े आपको पता है इनके बीच की दूरी भी पता है अगर मैं यहां से यहां तक की दूरी निकाल नहीं तो मुझे बात बताओ यहां से यहां तक कितना है और यहां से यहां तक आप चाहो तो मैं इसको ना ऐसे मार्क कर देता हूं ताकि आपको ध्यान रहेगा इस बिंदू से इस बिंदू सक्की तूरी और इस बिंदू से इस बिंदू तक की तूरी तो अगर आप ध्यान से देखो यह पूरा कितना है देखो यह माइनस का सी यह प्लस का सी और यह आपके पास कितना हो जाएगा यह आपके पास ए माइनस यह पूरा ए है ए मैसे सी को गटा दो समझ आ रहा है देखो ध्यान से आपको दो बाते नोट करनी है यह लड़का कौन है इस बच्चे को अठाओ फिल्टो क्लास से यह परिशानी कर रहा है सब के लिए ठीक है बिलकुल अठा दिया अब दो बाते द्यान अठना जैसा कि आपको पता है इस डाइग्राम को देखो इस बिंदू की इससे और इससे जो दूरी है यह दूरी प्लस इस दूरी का योग जो है वो क्या है पॉंस्टेंट है यह जो बिंदू है पी तो पी एफ वन गायो प्लस पी एफ वन और बियर तो कि बराबर होगा क्यू आप ईफ वन क्यू गूजाम कि एक टूबneys कि और अब अब पी एफ रग्बार कोई बता सकता कोई भी बच्चा मुझे जो भी बताएख कि पाखती है कोई बही यह जो जीने सोब बताए गार किसी के बसकी बात नहीं है कि पी एफ बन कोई बता सकता है कितना है कि येस पी एफ बन कितना है कोई भी बता सकता है कि वेरे गुड बहुत बढ़िया कि देख सकते हो आप यह पी है यह एफ वन इसकी बीच की दूरी मुझे बतानी बस कितना होगा यह बता दो कोई भी बच्चा बता सकता है कि ए माइनस सी कि ओम कुमार में बिल्कुल परफेक्ट बताया है कि ए प्लस दी अरे माइनस सी का से हो जाएगा भाई मैं ना भी थोड़ी पूछ रहा हूं मैं तो पूछ रहा हूं कि इसका मान कितना होगा कि इसका मान पूछ रहा हूं भाई इसका मान पी से एफ वन की दूरी कितनी होगी वह पूछ रहा हूं मैं देखो लिखावा है यार देखके तो बता दो कम से कम अब लिखा हुआ है देखके तो बताई सकते हो कम से कम हम कौन सा आप से कह रहे हैं कि आप को जबर जिस्ति करो पी एफ टू आप सबी को पता है देखो इधर देखो पी एफ टू पता है कितना है कि अच्छा क्यू एफ वन कितना है अभी लुखतें इसको भी लिखतें क्यू एफ वन कितना है इसको ध्यान रखना है क्यू एफ वन कितना है क्यू एफ वन कितना है और क्यू एफ टू कितना है यह बता सकता है कोई क्यू एफ पन और क्यू एफ टू कितना है कि अगरब ध्यान से देखो और यह कितना और यह कितना यह कि यह कितना कि अग्रैंग आदार आदार क्लस लंब मुच्वायद winner अ और यह भी कितना जाएगा यह भी इसका भाई यह 20 स्कॉयर प्लस 20 स्कॉयर अब बताना है प्लस कितना होगा कुछ बच्चे बता रहे हैं प्लस थी कोई बता रहा है एपी एसी कैसे कर लेते हो या तुम लोग यह सब लोगे है बाबू है ओ बाबू है बड़िया भाई देखो भाई कुछ बच्चों ने बताया है जिनका अगर मैच कर जाए तो आप लोग खुशी मनाईएगा कि आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है यह बन जाएगा आपके पास अगर आप इसमें देखोगे तो सी से तो सी कैंसल हो रहा है ए और ए मिलके बन जाएगा दो ए और यहां पर आपके पास बन जाएगा दो रूट बी स्कॉायर प्लस सी स्कॉायर अगर मैं दौनों तरफ वर्ग कर देता हूं पहले इसको उठा देते हैं इसको उठा दोगे तो एक का मान आ जाएगा वर्ग करने पर वर्ग करोगे तो यह बन जाएगा A square बराबर B square प्लस C square या आप इससे ये भी लिख सकते हो कि C square बराबर A square minus B square ये एक important result है इसको द्यान डखो ये एक important result है result है इसको mark कर लो C square बराबर ये A square plus B square थोड़ी आएगा A square minus B square आएगा ये क्या नाम है भाई साब का इसका जो भी बच्चा लिख रहा है बिट्टू कुमार मैतो बिट्टू कुमार मैतो तो ये आपको द्यान डखना है फिर इसके बाद हमारे पास एक topic और आता है जिसको हम बोलते हैं उत्केंद्रता eccentricity अगरे उत्केंद्रता ऐसे लिखते हैं ना उत्केंद्रता eccentricity उत्केंद्रता जो है e is equal to होता है कितना कोई बता सकता है e उत्केंद्रता कोई भी बच्चा बता सकता है कि अगरे उत्केंद्रता सकता है कि सी बटाए e equal to होता है c क्या होता है केंद्र की नाभी से दूरी और e क्या है केंद्र की शीर्षी से दूरी important result है द्यान रखना e is equal to c अपोन है यहां से आप c का मान भी निकाल सकते हो यह आजाए यह आपके पास एक relation तो यह मिल गया abc के बीच का relation तो यह मिल गया जो कि important है a b c के बीच का relation तो यह मिल गया जो कि important है एक relation आपको यह मिल गया अब बात आती ही कि इसकी समीकरण क्या बनेगी तो समीकरण बता दें इसकी हे चली उपे समीकरण बता दें इसकी फटा हे चली है शुरू करते हैं अब यह इंपॉर्टेंट पार्ट है बस इस पर द्यान दख लो दिर्गवरत की समीक्राण यह आज की क्लास पर इंपॉर्टेंट टॉपिक है और लास्ट भी है इसके बाद हाइपर बोला है जो आप लोग एक बार देखना क्योंगी समीक्राण इससे मिलती जूलती एकस स्कॉयर अपॉन बी स्कॉयर वाले कंसेप्ट से हना हाँ समीक्राण तो पता एकस स्कॉयर अपॉन एस्कॉयर प्लस यस्कॉयर बटा बी स्कॉयर बराबर एक लेकिन हाइपर बोला जो है अती परवले जादे इंपर्टेंट नहीं है उसकी जो समीकरण है वो उससे मिलती जुलती समीकरण ही है मैं आपको बता रहा हूं कि इसका जो फॉर्मुला बनेगा वो कैसा बनेगा हना इस पर थोड़ी से आपने को काम करनी की जरूरत है वो ना पर आप देख सकते हो मैं बिंदू लिख देता हूं कि यह आपके पास एफ वन है यह आपके पास एफ टू है और माइनस सी कॉमा जीरू कि कॉमा जीरू कि लिए रहे तक का दिरगवरत का समीकरण ग्याद करना है वो बता रहा हूं उसको थोड़ा सा द्यान से देख ल और क्यूब देते हैं यह पी है यह क्यूँ है इस कूँकर निर्देशांक ले लिए एक्स और वाय के लिए अगर मैं पीएफ की बात करूं और आपको पता है कि पी एफ वन पी एफ वन और पी एफ टू जो है वो बराबर है किसके P F1 और P F2 जो है वो बराबर है किसके Q F1 और Q F2 के तो P F1 और P F2 जो है इन दौनों का योग तो दो है जो हमने पहले भी निकाला है Q F1 एक नया है आपके पास पॉइंट तो इसके लिए आपको क्या गनना पड़ेगा हम इसके लिए काम कर सकते हैं दूरी सूत्र का परियोग कर सकते हैं तो दूरी सूत्र से आप देख सकते हो x प्लस c का whole square और दूसरा है y माइनस 0 का whole square प्लस यह बन जाएगा x माइनस c का whole square और y माइनस 0 का whole square और यह समिकरण आपके पास बन जाएगा 2a बराबर root x प्लस c का whole square प्लस y square यह आपके पास आगया किसी भी एक पद को उठाके दर ले जाओ मान ले दे मैं इसको ले गया तो यह में पास बच जाएगा 2a माइनस x प्लस c का whole square प्लस y square बराबर अंडर root x माइनस c का whole square प्लस y square वर्ग करने पर ऐसा वर्ग करोगे तो यह a माइनस b का whole square खुलेगा तो यह बनेगा a square माइनस 2 a b plus b square derivation अधिकतर लोग छोड़ देते हैं नहीं करवाते हैं पर आपको करना चाहिए मेरा मानना है ऐसा इसको अगर आप solve करोगे तो यह लिख रो 4 a square माइनस 4 a root x plus c का whole square plus y square यहां से बचेगा x plus c का whole square plus y square x minus c का whole square plus y square जो पद कट रहा है उसको तो काट दो y square से y square कट जाएगा और कुछ कट रहा है क्या और कुछ नहीं कट रहा है इसको open करना पड़ेगा इसको open कर देते हैं तो 4 a square माइनस 4 a under root x plus c का whole square plus y square plus a square माइनस plus 2 a b plus b square plus b square a square माइनस 2 a b plus b square जो पद कट रहे हैं उनको काट दो बिना कोई रहम करे x square से x square कट जाएगा x square से x square कट जाएगा क्या बच गया यहां पर आपके पास बच रहे हैं 4 a square माइनस 4 a under root x plus c का whole square plus y square और यह plus का 2 x c है 2 x c इसको अगर उदर बेज़ देंगे तो वह माइनस का बन जाएगा माइनस का 2 x c और माइनस का 2 x c है यह आपके पास आप तो इसको अपन लिख सकते है 4 a square minus 4 a under root x plus c का whole square plus y square इसको इदर ले ले लेते हैं और इस वाले पत को इदर बेज लेते हैं तो यह बन जाएगा a square plus x c बराबर a under root x plus c का whole square plus y square फिर पुना वर्ग करने पर वर्ग करोगे तो यह बन जाएगा x a square x c का whole square बराबर a square a under root x plus c का whole square plus y square तो यहां से a plus b का whole square है a square plus 2ab plus b square plus b square बराबर a square और यहां पर आपके पास दो पत बनेगे एक x plus c का whole square plus y square अगर हम यहां पर द्यान से देखें तो a की गहाद 4 2 a square c x x square c square a square और यह बन जाएगा a square 2ab plus b square इसको भी solve करेंगे तो यह बन जाएगा a की गहाद 4 a square x c x square c square बराबर a square x square plus 2 x c a square a square c square a square y square यह आपके पास पत बन गया डरावना है ना बहुत ओ डरावना लग रहा है यह बहुत से था देखो कैसे डरावना से लग रहा है हना तो अब क्या करें अब दो एक पार्ट हुआ है तो भी तो अभी थोड़ा सा और बाकी है अब क्या करें देखो क्या क्या कट रहा है कुछ कट रहा है तो काट देंगे नहीं कट रहा तो नहीं काटेंगे एक काम और कर सकते हैं इसमें एक काम ये करते हैं ये वाला पद ना next page पे लिखी लेते हैं काते का नहीं है पूरा इस वाले पद को यहां से उठा के next page कि इसको जब वर्क करेंगे तो यह बन जाएगा एस्क्वाइर प्लस 2AB प्लस B स्क्वाइर इस पदका तो यह बन गया बराबर A स्क्वाइर एक्स प्लस C का होली स्क्वाइर प्लस Y स्क्वाइर यह आपके पास बन गया इसको सॉल करें तो यह बन जाएगा एक ही गहाद चार दो A स्क्वाइर एक्स C एक्स स्क्वाइर स्क्वाइर बराबर A स्क्वाइर यहां पर इसको भी आगे सॉल कर लेते हैं इसी के आगे यहां पर तो यह A स्क्वाइर है और यह आपके पास A स्क्वाइर plus 2ab plus b square plus y square तो ये बनेगा x square a square x square plus 2xc plus a square c square a square y square अब क्या करें अब हमें एक formula पता है जो थोड़े दिर पहले भी हमने सीखा है वो है c square बराबर a square minus b square तो एक काम करते हैं हमें यह पता है c square बराबर होता है a square minus b square तो c square की जगे यह रख देते हैं ठीक है तो किलियर हो जाएगी बात ऐसा रख दें क्या हो जाएगा इससे आदे बच्चों का तो द्यानी नहीं है बगवान जाने वह चल रहा है जो चलने दो चलने दो कोई दिमाख मत लगाओ बस चलने दो आधा यह राहूल फिर आ गया देखो यहां पर भी आ गया है तो अपने काम करते हैं सी स्क्वाइर बराबर स्क्वाइर माइनस बीस क्वाइर लिख के देखते चलो एक गज्चार आधा अ स्क्वाइर की लिख देते हैं अग्याध ए इसक्वाइर करते हैं तो यह बनेगा एक ग्हाद 4, 2A-square XC A-square X square X square B-square, बरावर A-square X square 2 XC 2 XC plus A की गाज 4 A square B square, A square Y जो जो कट रहा है उनको काटते हैं पहले तो, फिर बाद में एक-एक लेंगे दिरे-दिरे हैं न यहां से देखो A की गाज 4 है क्या, इदर भी है और इदर भी है काट von 2 A square X C है क्या X C का तो A की के से नहीं है कि asked is square एल्ré mix has worked together एक्स स्क्वाइर और यहां पर जब इसको अंतर और पुना करेंगे तो यहां पर आना चाहिए कि यहां पर इसको खोलेंगे तो यह बने का ईस्वायर को भी तो बुना करेंगी यह A sqyyro आया गए इसके साथ में तो इधर A square आएगा इसको मैं काट के लिख देता हूं दो A square x से यहां पर इससे यह भी कटेगा अब जो पद बचेगा वह बच गया आपके पास X square बी स्क्वाइर बराबर माइनस ए स्क्वाइर बी स्क्वाइर प्लस ए स्क्वाइर यह सही है और देख लो कुछ बचेगा तो नहीं आइए ले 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 इसे स्क्वाइर और यहां ले आते हैं तो यह बन गया एक स्क्वाइर बी स्क्वाइर बराबर एक स्क्वाइर y-x²b² इसका अगर भाग देंगे तो पद मैं कहीं न कहीं मिस्टेक हो रही है एक छोटी से देखो यह actually समीकरण जो है यह कुछ इस format में बनने चाहिए x² upon a² plus y² upon b² बरावर एक यह रूप है समीकरण का और यह इसमें न बनकर कहीं पर plus minus की मिस्टेक हुई है कहीं पर plus minus की मिस्टेक हुई है देखो कहां पर हुई है क्योंकि इससे अगर भाग देंगे तो एक कट तो जाएगा लेकिन यह वाइस स्कॉयर नहीं आ रहा या तो अपने ने कहीं उतारने में गल्ती करियोंगी यहां पर यह वाइस स्कॉयर आएगा देखो एक तो यह गलती है कि यह आ गया अब अब एक माइनस की मिस्टेक आ रही है माइनस की मिस्टेक कैसे आ रही है एक मिनट माइनस की मिस्टेक इसलिए आ रही है यह माइनस का एक सी था यह दरा के प्लस का बन गया और यह प्लस का था यह दरा के माइनस का बन गया अफिलमे में इसमें सॉल किया यह इदर आगया मैनस का अगय अदर से हम यह मामास का था यह उटर जाके प्लस का बन गया और वह अंधकि पास कर wipes कि यहां से श् obese है माइनस का ए रूट एक्स प्लस C का hold square plus Y square बदाबर मैनस XE, फिर A square plus XC रश्पोदर भेच दिया, इसको solve किया, अब सब सही तो है, क्योंब एक minus की mistake आ दिये, देखो कहा mistake और ऑगी, यहाँ पर, यहाँ पर, इसको अंदर गुना करेंगे than x square, इसको अंदर गुणा करेंगे तो माइनस का आएगा यहां पर यह माइनस का आएगा तो माइनस का X स्क्वाइर B स्क्वाइर और यह तर जाके प्लस का हो जाएगा तो यहां पर आप देख सकते हो अप्लस का बर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां दो सकते हो से बाग देने पर इसक्वाइर बटा एक एसक्वाइर वाइस क्वाइर प्लस एक्स स्क्वाइर बी स्क्वाइर देखो B square से B square कट जाएगा यहां जे A square से A square कट जाएगा इस पूरे से A कट जाएगा तो यहां पर आपके पास बज़ गया एक बराबर Y square बटा B square प्लस X square बटा A square और आप इसको लिख सकते हो X square बटा A square प्लस Y square बटा B square बराबर एक और यह जो है वो दिर्ग वरत का समय करने एक समय करन यह होता है और एक समय करन और होता है दो समय करन लिख लो एक समय करन तो यह होता है X square बटा A square प्लस Y square बटा B square बराबर एक और एक समय करन होता है आपके पास X square बटा B square प्लस Y square बटा B square बराबर एक कि दौनों में क्या फ़रक है अरिश में दृग्हवरत ऐसा होता है मुशन में इसरे दौनों में इंपॉर्टेंट बात जो आपको द्यान रखनी है वो क्या है जो 2018 होगा जैसे यह झीरो कॉमा ए और यह आपके पास व्ह ॐ जीरे हो जाएंगा कि इसमें चर्ण निर्दे शांग करहां जो बड़ा है वसी के साथ राएगा इसलिए लिए मेंशा बड़ा होता है और यह जाएगा जीरो कॉमा अबी Yes, कि अगर खोमा सलिर को अगर शिखा नes टेहुं को forces और तो आप देख सकते हो ये कुछ समीकरन रही है जो भी अभी मने डिसकस करी और ये एक समीकरन नहीं है जो अभी अभी मनें डिसकस करें कहें हर्शिता चौधरी कैसा लगा यह बता आप तो समीक्र ने आपको दो आपने देखिए इन दौनों पर आपको काम करने की जरूरत है अब मैं आपको बता दू कि आज हमने जो डिसकस किया है फिर वो इसमें उत्केंदरता परिवासा वगरा फालतू की चीज थी जो आपने अल्रेड़ी अपकेवल एक्सराइस के क्वेश्चन अगर आप देखोगे एक्सराइस के क्वेश्चन आप लोग ट्राय करके देखना आपको एबी कमान निकालना होगा या उत्केंदरता पू तो आपको यह तीन चार चीजें देखने को मिलेगी इसके बाद इसके अलावा आपको देखने को नहीं मिलेगा तीनों के बीच में संबंध याद रखिएगा मैं आपको फटा-फटा एक बार बता दू कि हमने तीन चीजे डिसकस करिया इसमें पहला है व्रत दूसरा है आ उसकी चार समी एकरण हमने द देखा था वाइक्सिकुएर बडबर भी की नाभी लंब की लंबाई जो कि आपके पास चार एके करीब थी इसमें एकात मिस्टेक हुई थी इसलिए उसको तोड़ा सत्यान से देख लिएजेगा फिर अगर हम बात करें दिर्गवरत की तो इसके के बीच में संबंद देखा था एबीच के बीच में छोटा सा संबंद था अगर आपको याद हो तो हां गया यह रहा अचिसको किया आ चार बढबर ए और ऐसको क्लार से सेख़़ के लिए प्लाल पूर्ड़ा हती है इसमें आपकी कम की बात थी वो ती दिर्ग अक्ष की लंबाई जो की दो खोवीके रोप में थी के लिए दो चीजी आपके पास की और नाभी फिर उसके बाद शिर्ष जीवा है यह इसमें थी जो आज हमने डिसकॉस की नियुकर यह जिए ठीजो आज हमने डिसकॉस की उमीद करता हूं यह सारी चीजे आपको समझ में आ गई होगी किसी question में अगर आपको लगा हो कि इस question के अंदर problem है या किसी particular part में आपको problem आई हो तो आप comment section में बता सकते हो और किसी को अगर मेरी बात बुरे लिगी हो ता हम extremely sorry for that इजाधर दीजेगा इस वीडियो में फिला लितना ही अच्छा इसकी जैरी किसी किण चाह्ट भावार आपक अपको झापको planner 37 dens युर्ट